तो चलिए अब हम देखने वाले हैं TRIBUTARIES, NARMADA रिवर की TRIBUTARIES देखने वाले हैं। वैसे तो NARMADA रिवर की करीब 15 से 16 TRIBUTARIES है, पर जो मेन इंपॉर्टेंट TRIBUTARIES है वो करीब करीब 10 हैं, ठीक है। तो ये सब उसकी TRIBUTARIES है, जैसे बर्नर हुआ, बंजार हुआ, हिरन हुआ, शेर हुआ, कोलार, तवा, चोरल, मान, बहुत सारी TRIBUTARIES हैं। तो इसमें से जो मेन 10 TRIBUTARIES है वो यहाँ पे डिस्कस किया और आपको ये वीडियो लेक्चर पूरा देखना ही है। तो इसमें हमने एक्चुअली एक स्पेशल टेक्निक यूज़ किया है, हमने एक पैटर्न फॉलो किया है। हमने स्टार्ट किया है ईस्ट से, ठीक है। ईस्ट में सबसे पहला ट्रिब्यूटरी है, आप देख रहे हो, वो है बर्नर, ठीक है। यहाँ पे आप देख रहे हो ये है बर्नर, यहाँ से हमने स्टार्ट किया है। फिर हम बंजार में गए, फिर हिरन, फिर शेर, फिर शक्कर, सीता रिवर, रिवर, कोलार, तवा, चोरल और मान। एंड में जो वेस्ट में है वो है मान रिवर, ठीक है। ये जो ट्रिब्यूटरी आप देख रहे हो मान रिवर, वो सबसे वेस्ट में है। तो वेस्ट की जो ट्रिब्यूटरी है वो सबसे लास्ट में है, ठीक है। अब इसमें एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको देखना है, वो है आपका जो तवा रिवर है वो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रिवर है, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है नर्मदा का। तो ये वाला रिवर आपको सबसे ध्यान लगा के देखना है, क्योंकि इसमें सबसे बड़ा ब्रिज एमपी का आता है, सबसे बड़ा डैम एमपी का आता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिवर है। तो देखते हैं, चलिए तो एक और बार आप टेबल देख लो। तो सबसे पहले आपका स्टार्ट होगा बर्नर रिवर से, ठीक है, क्योंकि वो सबसे ईस्ट में है। फिर आता है बंजार, फिर हिरन, फिर शेर, शक्कर, सीता रिवर, रिवर, तवा, कोलार, चोरल और मान। तो टेक्निकली आप ये जब रिवर वाला, ये ट्रिब्यूटरी वाला सिस्टम आप जब ख़त्म कर दोगे नर्मदा का, आपको एक आइडिया लग जाएगा पूरे जो डिस्ट्रिक्ट्स है, स्पेशली जो साउथ में जो डिस्ट्रिक्ट्स है उसके बारे में एक डेफिनेट आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको पहले भी कह चुका हूँ कि आपको जो 55 डिस्ट्रिक्ट्स है, ठीक है, 55 डिस्ट्रिक्ट्स है, या अभी, अभी तो 52 ही है, अभी 3 डिस्ट्रिक्ट्स और ऐड किए तो फिर 55 भी हो चुके हैं। जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हो आपको धीरे धीरे एक जेन्युइन आइडिया लग जाएगा मेरे लेक्चर्स ख़त्म करने के बाद, ठीक है। आपको रटना बिल्कुल नहीं है, खुद ही खुद ही खुद ही बिल्कुल आपको याद हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं हम बर्नर रिवर से। चलिए तो चलिए अब थोड़ा बात कर लेते हैं ब्रनर रिवर के ऊपर। तो बेसिकली आपका जो ब्रनर रिवर है वो स्टार्ट होता है मंडला से, ठीक है, मंडला से स्टार्ट होता है आपका जो माइकल रेंजेस है। तो यहाँ पे है आपकी माइकल रेंजेस, तो थोड़ा सा आइडिया तो होगा ही, MPPSC के लिए पढ़ रहे हो तो माइकल रेंजेस के बारे में तो आइडिया ही होगा ही। तो यहाँ से आपका माइकल रेंज से स्टार्ट होता है ब्रनर रिवर, और मंडला से स्टार्ट होता है, मंडला में ही जाके ख़त्म हो जाता है। और इस रिवर के में कुछ खास चीज़ नहीं है, ठीक है, और ये बस एक छोटी सी ट्रिब्यूटरी है नर्मदा की। तो आपको इसका तो आइडिया ही है, ये है आपकी नर्मदा रिवर। अच्छा, अब थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं, डिटेल भी नहीं, बस रिटर्न रिकॉर्ड देख लेते हैं इसका। तो इसका भी बस वही है कि ये ग्वारा विलेज है, ठीक है, मंडला में ग्वारा विलेज है, वहाँ से जाके स्टार्ट होता है। तो बेसिकली अगर इतना डिटेल में जाना भी नहीं है, मैंने बस अभी लिख दिया है कि ग्वारा विलेज में होता है और ये मंडला से स्टार्ट होता है, मंडला डिस्ट्रिक्ट। तो मंडला डिस्ट्रिक्ट ही मैक्सिमम आपको याद करना है, ठीक है। और मैक्सिमम से मैक्सिमम वो यही पूछेंगे कि ब्रनर रिवर कहाँ से स्टार्ट होता है और ब्रनर रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है, बस ये तो क्वेश्चन मैक्सिमम आता है। और कहाँ जाके ख़त्म होता है। तो ब्रनर रिवर स्टार्ट होता है ग्वारा विलेज, वो है आपका मंडला में। ब्रनर रिवर ख़त्म कहाँ होता है, एक जगह है दियोगांव, दियोगांव संगम, लिखा भी है यहाँ पे, ठीक है, ये है यहाँ पे दियोगांव संगम इन मंडला। और वो करीब करीब उसकी टोटल लेंथ है 177 किलोमीटर और ये ख़त्म हो जाता है नर्मदा में जाके मिल जाती है। चलिए अब थोड़ा थ्री डी व्यू देख लेते हैं। चलिए अब थोड़ा देखते हैं बर्नर रिवर के बारे में। तो बेसिकली होता क्या है कि ये है आपकी जो माइकल रेंजेस है वो है, ठीक है, ये सब आपकी माइकल रेंजेस है, माइकल रेंजेस का एरिया है, ठीक है। तो ये पूरा प्लेन्स नहीं है, माइकल रेंजेस का एरिया है। तो यहाँ पे ये बिल्कुल सब पहाड़ है, पर्वत है, ठीक है, और ये है आपका मंडला डिस्ट्रिक्ट। तो आपको अब जाना है आगे, ठीक है। तो होता क्या है कि इस एरिया में बारिश होती है, ये तो ऑब्वियस सी बात है, बारिश होता है, और बारिश की वजह से ये जो आपका पानी है, ठीक है, वो नीचे आता है, ये तो आपको पता ही है। और ये पानी इकट्ठा होते होते आपका जो रिवर है वो तैयार हो जाता है, बर्नर रिवर। तो ये एमपी की, एमपी में जो नर्मदा रिवर है, अपनी प्यारी नर्मदा, उसका मेजर ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, मेजर ट्रिब्यूटरी है जो सबसे पहली ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट पहली ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। तो चलिए हम अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अब हमें सीधे जाना है, मैं आपको सीधे रिवर ही दिखा देता हूँ, ठीक है। रिवर से अच्छा एक पुल है यहाँ पे, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका बहुत सारे छोटे मोटे रिवर है। तो ये है आपका बर्नर रिवर, ठीक है, ये है आपका बर्नर रिवर, ये जा रहा है। तो उसके साइड में से अपन निकलते हैं, तो देखिए ये है आपका बर्नर रिवर। तो ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, और यहाँ पे एक पुल बना हुआ है। इतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं बस ऐसे ही बता रहा हूँ, ठीक है। यह है आपका बर्नर रिवर और उसके ऊपर पुल बना हुआ है। और मैं इसको बिल्कुल अब रोटेट करता हूँ। अब सीधे अपन चलते हैं जहाँ पे इसका संगम होता है नर्मदा रिवर के साथ। और इसकी खासियत है क्योंकि ये जो बहुत ही छोटा रिवर है, और छोटे रिवर्स की खासियत है एमपी में जितने भी छोटे रिवर्स हैं जहाँ पे ये स्टार्ट होता है वह एमपी में ही ख़त्म हो जाता है। तो बर्नर रिवर भी कोई एक्सेप्शन नहीं है, छोटा सा रिवर है, तो ये एमपी में स्टार्ट होता है और एमपी में ही ख़त्म हो जाता है। अच्छा, अब हम चलते हैं सीधे संगम के पास। तो ये है आपका संगम। तो आप देख रहे हो ये है आपकी नर्मदा रिवर, ये लिखा आ रहा है ना नर्मदा रिवर।
और नर्मदा रिवर से जाके ये बर्नर रिवर जाके मिल गया है, ठीक है। ये है संगम, ठीक है, बढ़िया सा दिख रहा है आपको, मैं दिखाता हूँ अच्छे से घुमा के। तो ये है संगम, ठीक है, ये है आपका संगम स्थल। तो यहाँ पे एक है संगम घाट मंदिर, वो आपको देखना नहीं है। और ये कहाँ पे संगम होता है, तियोगांव नामक एक जगह है, एक छोटा सा गांव है, वहाँ पे जाके संगम होता है। तो ये है आपकी नर्मदा रिवर और ये है आपकी बर्नर रिवर। तो बस इसमें इतना ही था, इसमें कुछ खास नहीं है, छोटा सा रिवर था। चलिए अब बात करते हैं बंजार रिवर के बारे में। तो बंजार रिवर रिलेटिवली बहुत सिंपल है, ठीक है। आपने ब्रनर रिवर जैसे देखा होगा तो वैसे ही है बंजार रिवर भी, मंडला से स्टार्ट होता है और मंडला में ही ख़त्म होता है। तो फिर से मैं आपको बता देता हूँ, ये है आपका नर्मदा, ठीक है, ये है आपकी प्यारी नर्मदा, ये ऐसे निकलते हुए जा रही है, ठीक है, गुजरात में गल्फ ऑफ खंभात में जाके ख़त्म हो जाती है। चलो वो बात बाद में देखा जाएगा। तो अब यहाँ पे है आपका कौन सा बंजार रिवर है, तो ये है आपकी बंजार रिवर, छोटी सी नदी दिख रही है वो है बंजार रिवर। अब इसकी खासियत सिर्फ दो है, ठीक है। सबसे पहली खासियत है कि ये कान्हा नेशनल पार्क के बीचों बीच जाके निकलता है, ठीक है, बिल्कुल बीचों बीच से जाके निकलता है, तो ये उसका लाइफलाइन भी कहा जाता है, ठीक है। और दूसरी चीज़, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये जहाँ पे, ये जहाँ पे नर्मदा से आके मिलता है, जैसे आपको ये दिख रहा है ग्राफ में, ये नर्मदा से आके मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पे इस एरिया में। तो ये जो एरिया है बिल्कुल एक पेनिनसुलर रीजन, जो अपना इंडिया का जो पेनिनसुलर रीजन है, जैसे जो आपका जो साउथ इंडिया है बिल्कुल वैसे का वैसा है, ठीक है। आपको थ्री डी व्यू में अच्छे से समझ में आ जाएगा, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा, थ्री डी व्यू में अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो होता क्या है कि जो आपकी जो नर्मदा है, ठीक है, आपकी जो नर्मदा है वो ऐसे रोटेट करके जाती है, ठीक है। और ये जो एरिया है वो भी मंडला है, ये एरिया पूरा मंडला है। मैं ना बिल्कुल हटा देता हूँ, कलर चेंज कर देता हूँ, ठीक है। तो ये एरिया आपका मंडला है, ठीक है, ये एरिया मंडला है और ये है आपका कौन सा नर्मदा रिवर। और यहाँ पे नर्मदा रिवर से जाके मिलता है इस एरिया में आपका क्या, बंजार रिवर। आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि थ्री डी व्यू में बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। बस इसके बाद ही थ्री डी व्यू स्टार्ट हो जाएगा। चलिए तो फिर थोड़ा डिटेल में देखते हैं, डिटेल भी नहीं, बस एक दो तीन सेंटेंस देखना है इसके बारे में और कुछ है नहीं इसमें। तो चलिए, अच्छा, तो ये हमने बात की थी कि मंडला में स्टार्ट होता है, तो ये मंडला में ही स्टार्ट होता है और यहाँ पे, यहाँ पे मंडला में माइकल रेंजर्स में ही स्टार्ट होता है और ये बेसिकली बिल्कुल टच कर चुका है, थोड़ा सा पार्ट इसका आता है छत्तीसगढ़ से, ठीक है। मतलब आपको तो पता ही है कि मतलब रिवर का एक एग्जैक्ट ओरिजिन प्लेस होता ही नहीं है, ठीक है। कोई भी रिवर हो उसका एग्जैक्ट ओरिजिन प्लेस होता नहीं है। टेक्निकली कोई भी रिवर बहुत सारे छोटे मोटे स्ट्रीम से जाके बनता है, ठीक है। तो इसका जो थोड़ा सा पार्ट है वो यहाँ से भी स्टार्ट होता है आपका छत्तीसगढ़ से, बट इतना डिटेल में कोई पूछने नहीं वाले MPPSC में, तो आपको बस अभी यही देखना है कि ये माइकल रेंजर्स में ओरिजिनेट होता है, ठीक है। माइकल रेंजर्स यहाँ पे है, ठीक है, मैं एक बार साफ कर देता हूँ। तो इस एरिया में है आपका माइकल रेंजर्स, तो यहाँ से बिल्कुल स्टार्ट होता है आपका बंजार रिवर।
और ये यहाँ पे इस एरिया में, इस एरिया में है आपका कान्हा नेशनल पार्क। वो अभी हम नेशनल पार्क वाले सेक्शन में देखेंगे, अभी डिटेल में देखेंगे। अभी बस इतना जान लो कि ये बिल्कुल कान्हा नेशनल पार्क से बीच में से जाके निकलता है और इसीलिए इसको कान्हा नेशनल पार्क का लाइफलाइन भी कहा जाता है, ठीक है। किसका? कान्हा नेशनल पार्क का लाइफलाइन भी कहा जाता है। और तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, ये नर्मदा रिवर से जाके मिलता है कहाँ पे? मंडला में ही मिलता है। मंडला में ओरिजिन होता है, मंडला में ही ख़त्म होता है। अब इसका थ्री डी व्यू देखते हैं। और जो मैंने बात की थी, जो बिल्कुल जो ट्रायंगल वाला पार्ट, वो बिल्कुल थोड़ा ध्यान से देखिए, बहुत मज़ा आएगा देखने में, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं थ्री डी व्यू बंजार रिवर के ऊपर। तो इस रिवर में उतना कुछ खास नहीं है, बस एक चीज़ दिखाना है, एक टापू जैसी एक चीज़ दिखानी है। बेसिकली आपका जो पेनिनसुलर इंडिया है, जैसे आपका जो साउथ इंडिया है, उसका एक चीज़ दिखाना है, उसका मिनिएचर वर्जन मेरे को आपको दिखाना है बस, ठीक है। तो ये चीज़ उसके लिए इंपॉर्टेंट है, तो मैं दिखाता हूँ। तो सबसे पहले ये है आपकी बंजार रिवर, ठीक है। तो ये है आपकी बंजार रिवर और आप ये देख रहे हो कि यहाँ पे छत्तीसगढ़ है और यहाँ पे ये है आपका मध्य प्रदेश। तो टेक्निकली कह सकते हैं मंडला में ये टेक्निकली एमपी और छत्तीसगढ़ का बाउंड्री बना देता है, ठीक है। तो पहली बार आप देख रहे हो एक बाउंड्री, ठीक है। मैंने एक्चुअली दूसरे वीडियोस में जैसे हुआ आपका चंबल रिवर, बेटवा रिवर, उसमें भी दिखाया है कि जैसे एमपी और यूपी में जैसे बाउंड्रीज बनती है रिवर्स की वजह से, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे एमपी और छत्तीसगढ़ में बाउंड्री बनाया है आपका बंजार रिवर ने, ठीक है। तो ये देखने लायक चीज़ है। अच्छा, अब इसमें और क्या चीज़ें हैं? अब ये एक नेशनल पार्क से जाएगा, कान्हा नेशनल पार्क, उसके बीच में से जाएगा, तो वो मैं दिखाता हूँ। तो सबसे पहले अपन जर्नी स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली यहाँ से ही ओरिजिनेट होता है ये आपका, ठीक है। और ये ओरिजिनेट स्थल है इसका माइकल रेंजर्स। माइकल रेंजर्स हमने बात की है, ठीक है। तो वो एक पर्वतीय श्रृंखला है, माउंटेन रेंजर्स है, ठीक है। नियरली साउथ ईस्ट में आता है माउंटेन रेंजर्स। अगर आपको पता नहीं है तो वीडियो देख लेना। तो चलिए अब देखते हैं। तो ये है आपका बंजार रिवर और ये जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे उतना कुछ खास चीज़ें नहीं है, ठीक है। और ये अब जा रहा है, जा रहा है। अब मैं ना बिल्कुल तेज़ी से आपको आगे लेके चलता हूँ, ठीक है। तेज़ी से आपको आगे लेके चलता हूँ क्योंकि यहाँ पे उतना कुछ खास देखने लायक नहीं है। ये मंडला में ही चल रहा है। अब मंडला में चलते चलते यहाँ पे थोड़े से दूर में आपको जाना है सीधे कहाँ पे, कान्हा नेशनल पार्क। तो इसको बंजार रिवर को कान्हा नेशनल पार्क का लाइफलाइन भी कहा जाता है, ठीक है। कान्हा नेशनल पार्क का लाइफलाइन भी कहा जाता है। तो ठीक है, तो हम आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो ये है आपका बंजार रिवर, ठीक है। और हम अब पहुंच गए हैं। ये जो आपको घना हुआ जंगल दिख रहा है, ये है आपका क्या, ये है आपका कान्हा नेशनल पार्क, ठीक है। ये है आपका कान्हा नेशनल पार्क। तो आपका जो बंजार रिवर है वो ये है और वो बीच में से जा रहा है कान्हा नेशनल पार्क से, ठीक है। तो ये कान्हा नेशनल पार्क से जा रहा है। अब हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ देखना है कि ये नर्मदा में जाके जुड़ेगा, ठीक है, नर्मदा में जाके जुड़ेगा। तो हम अब चलते हैं सीधे नर्मदा, ठीक है, नर्मदा की ओर चलते हैं। तो इसका जो एंड पॉइंट है, इसका जहाँ पे ये जाके मिलता है नर्मदा से, वो भी मंडला में ही है। मंडला में ही ओरिजिन होता है और मंडला में ही जाके ये ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये मतलब उतना बड़ा रिवर नहीं है, ठीक है। मतलब आपके जो नर्मदा के जो काफ़ी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं वो उनका बिल्कुल सीन भी यही है कि काफ़ी रिवर्स एक डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट होता है और एक उसी डिस्ट्रिक्ट में जाके नर्मदा से मिल जाता है। और तो उनमें से एक ये है। अच्छा, अब यहाँ पे आप एक इंपॉर्टेंट सी चीज़ देखो, ठीक है, ये है संगम स्थल। आपकी जो बंजार रिवर है और ये आपकी जो नर्मदा रिवर है उसका ये है संगम स्थल, ठीक है, ये है आपका बढ़िया सा संगम स्थल। तो इसमें खासियत क्या है? अच्छा, तो खासियत नहीं दिख रहा आपको, <laughs> मैं दिखाता हूँ। तो खासियत है ये आपका जो इंडिया है, ठीक है, ये आपका जो इंडिया है उसका थोड़ा बहुत लुक नहीं मिल रहा आपको, देखिए थोड़ा बहुत लुक नहीं मिल रहा आपको। जैसे ये है आपका केरला यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे है आपका तमिलनाडु, उसके ऊपर क्या है कर्नाटका, और यहाँ पे तेलंगाना और आंध्र प्रदेश, और यहाँ पे है महाराष्ट्र। तो बिल्कुल वैसा ही लुक दे रहा है। यहाँ पे है आपका अरेबियन सी और यहाँ पे है बे ऑफ बंगाल। वैसा लुक नहीं आ रहा क्या आपको? तो इसकी खासियत वही है, यहाँ पे बिल्कुल एक ट्रायंगल शेप का इसने ऐसा बना दिया है। नर्मदा ने बिल्कुल राउंड घूम जाता है और एमपी के मैप में बिल्कुल दिखता भी है, इतना विशाल है ये चीज़, ठीक है। तो ये है आपका नर्मदा रिवर और यहाँ पे आपका जो बंजार रिवर है वो आके मिल गई है नर्मदा रिवर से, ठीक है, बढ़िया। अच्छा, अब ये मिल तो गई है, अब आपको इसमें देखने लायक ये चीज़ है कि एक तो अपने कान्हा किसली पार्क के बारे में बात की कि उसका लाइफलाइन है, फिर कहाँ से ओरिजिनेट होता है और ये बेसिकली बाउंड्री बनाता है कहाँ पे, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के बीच में। और ये जो लास्ट चीज़ है, ये जो संगम स्थल है, ये जो संगम स्थल है तो वहाँ पे ये बिल्कुल एक पेनिनसुलर जैसा एक रीजन बनाता है, ट्रायंगल जैसा, ठीक है। उसके ऊपर थोड़ा सा हमने डिस्कशन कर लिया, ठीक है। चलिए तो चलिए अब हम बात करते हैं हिरन रिवर के बारे में। तो हिरन रिवर की एक दो खास चीज़ें हैं। एक तो ये जबलपुर में स्टार्ट होता है और जबलपुर में जाके ख़त्म होता है। इसकी दो तीन ट्रिब्यूटरीज है हिरन रिवर की खुद की, वो एक्चुअली उमरिया और दमोह रीजन उसमें भी बहती है, ठीक है। तो अगर वैसे अगर MPPSC में पूछा जाए कि कहाँ स्टार्ट होता है तो आपको सिर्फ जबलपुर ही मार्क करना है, ठीक है। भले ही उसकी ट्रिब्यूटरीज भले ही जबलपुर से पहले स्टार्ट होती है, बट जबलपुर ही आपको मार्क करना है। अच्छा, अब एक दो और चीज़ें और देख लेते हैं। तो फिर ये है आपकी कौन सी हिरन रिवर, ठीक है, ये आप देख रहे हो, ये है आपकी हिरन रिवर और ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपकी प्यारी नर्मदा रिवर।
और इसकी खासियत क्या है, ये one of the largest right bank tributary है नर्मदा की। अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं, इतना कुछ डिटेल में भी देखने लायक नहीं है, इसका थोड़ा ओरिजिन देख लेते हैं थोड़ा डिटेल में, और फिर उसका फ्लो लेंथ भी देख लेते हैं। चलिए, अच्छा तो जबलपुर में एक विलेज है कुंदम नाम का, ठीक है, कुंदम विलेज, ठीक है, कुंदम विलेज। तो यहाँ से उसका ओरिजिन होता है, कुंदम विलेज इन जबलपुर। और यहाँ पे एक माउंटेन रेंज है बानरर, ठीक है, बानरर, ठीक है, बहुत ही छोटा है, बहुत छोटा सा माउंटेन रेंजेस है, इतना कुछ खास देखने लायक नहीं है। अगर पूछे जाए कि हिरन रिवर का कौन सा ओरिजिन माउंटेन रेंजेस है तो बानरर लिख के आ जाना, वैसे तो बहुत मुश्किल है, ऐसे ऐसे डिटेल में पूछेंगे नहीं, ठीक है। फिर ओरिजिन है आपका कुंदम विलेज इन जबलपुर। फिर ये जाता है साउथ वेस्टर्न डायरेक्शन में, ठीक है, और इसका टोटल लेंथ है 188 किलोमीटर, ठीक है, 188 किलोमीटर। उसके बाद ये नर्मदा में मिल जाती है संकल विलेज में, ठीक है। तो मैं अगर अभी थ्री डी व्यू दिखाऊंगा उसमें, अभी इसके जस्ट बाद हिरन, हिरन रिवर का थ्री डी व्यू, तो उसमें पर्टिकुलरली दिखाऊंगा अभी कि संकल विलेज में जाके कहाँ ख़त्म हो रहा है। और इसकी खासियत है it is the biggest right bank tributary of Narmada river, ठीक है, biggest right bank tributary of Narmada river. अब थोड़ा थ्री डी व्यू देखा जाए जल्दी से। ओके, सो देखते हैं आप थ्री डी व्यू हिरन रिवर का। तो ये है आपका जबलपुर का एरिया, तो ये है आपकी हिरन रिवर, ठीक है, ये आपको दिख रहा है, ये है आपकी हिरन रिवर। इसमें उसमें इतना कुछ देखने लायक कुछ चीज़ नहीं है, ठीक है। आप देख ही रहे हो कि ये बस जाके मिलने वाला है कौन सा, आपकी नर्मदा रिवर से। मैं इसलिए इसका थ्री डी व्यू दिखा रहा हूँ क्योंकि एक बार आपको दिमाग में रट जाए, बस हिरन रिवर नर्मदा का एक ट्रिब्यूटरी है, उसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, 188 किलोमीटर से जाता है और बेसिकली संकल्प नामक एक छोटा सा गांव है, वहाँ पे जाके मिल जाता है, ठीक है। तो बस एक तो चीज़ें आपको दिखाने लायक है और कुछ नहीं, ठीक है। तो ये आपकी हिरन रिवर है, ठीक है, ये आपकी हिरन रिवर है और ये बानरर नाम की माउंटेन रेंजर से स्टार्ट होती है। तो ये है आपकी हिरन रिवर। चलिए अब मैं ना बिल्कुल एंड कर देता हूँ इस हिरन रिवर को। अब हमें जाना है सीधे नर्मदा के पास। तो अभी नर्मदा आने वाला है कहाँ पे, संकल्प गांव के पास। तो ये है आपका हिरन रिवर और ये आ गया आपकी प्यारी सी नर्मदा। तो ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है, ये आप देख रहे हो, ये है आपकी नर्मदा रिवर। और ये जो एरिया है ये है आपका संकल्प गांव, ठीक है, ये है आपका संकल्प गांव, ठीक है। ये है आपका हिरन रिवर, ये जो देख रहे हो ये है आपका हिरन रिवर और ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है। और ये एरिया है संकल्प नामा एक गांव, ये है जबलपुर में ही है, जबलपुर में ही है, जबलपुर में स्टार्ट होता है, जबलपुर में ही ख़त्म हो जाता है। चलिए ख़त्म। चलिए अब बात करते हैं शेर रिवर के बारे में। तो इसकी खासियत यह है कि ये तीन डिस्ट्रिक्ट से निकलता है। सबसे पहली बात तो ये ओरिजिन होता है सियोनी में और ख़त्म होता है नरसिंहपुर में।
तो थोड़ा बहुत देख लेते हैं, इस पर कुछ उतना कुछ खास नहीं है। तो मैं बस अपना पेन उठा लेता हूँ, ठीक है, ये अपना पेन उठा लिया और थिकनेस कम कर दिया। तो यहाँ से सियोनी है, ये आपका सियोनी ज़िला है, यहाँ से स्टार्ट होता है। और इसकी खासियत है कि ये सियोनी और छिंदवाड़ा के बीच में एक बाउंड्री जैसा बनाता है, ठीक है, बाउंड्री जैसा बनाता है और फिर आगे की ओर निकल जाता है नरसिंहपुर में, ठीक है। तो फिर टेक्निकली छिंदवाड़ा को भी ये कनेक्ट करता है, क्रॉस करता है। तो छिंदवाड़ा से निकल गया और नरसिंहपुर में जाके मिल गया, ठीक है, नरसिंहपुर में नर्मदा से जाके मिल गया। तो हम थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी देखते हैं। और इसकी एक और ख़ास चीज़ है, एक टोन्स नाम का, टोन्स घाट नाम का एक वाटरफॉल्स भी बनाता है, उसके बारे में भी देख लेते हैं। चलिए, ओके, तो हमने बात की कि सियोनी डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट होता है। तो होता क्या है कि यहाँ पे है आपकी सतपुड़ा रेंजेस, ठीक है, यहाँ पे है आपकी सतपुड़ा रेंजेस। तो सतपुड़ा रेंजेस में बारिश होता है, बारिश होता है तो बारिश का पानी नीचे आता है, पानी, बारिश का पानी नीचे आता है तो छोटे-छोटे जो रिवर्स हैं, ठीक है, वो बड़ा सा एक रिवर जैसा बनने लग जाता है। तो वो है आपका शेर रिवर, ठीक है, वो है आपका शेर रिवर। तो वो है आपका शेर रिवर और बेसिकली स्टार्ट होता है सतपुड़ा रेंजेस में, Satpura ranges in Seoni district of Madhya Pradesh. और उसका टोटल लेंथ है 129 किलोमीटर। अब मेनली आपको नर्मदा, ताप्ती, चंबल, बेटवा इनके टोटल लेंथ ही याद करना है। ये छोटे मोटे जो शेर रिवर है, हिरन रिवर है, ब्रनर रिवर है, तो इनके ट्रिब-, ये जो बेसिकली जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनके जो रिवर लेंथ है वो याद करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉस्ट बेनिफिट रेशियो भी कुछ होता है यार, मतलब कितना कुछ याद करोगे आप, ठीक है। मैंने तो बस अपन, मैं टीचर हूँ इसलिए यहाँ पे लगा दिया कि 129 किलोमीटर। अब आपको ये सब रटने की ज़रूरत नहीं है, आपको चीज़ देखना है कि सतपुड़ा में स्टार्ट होता है और आपको बेसिक सेंस होना चाहिए कि जो आपका जो रिवर है वो कहाँ से फ्लो हो रहा है। तो आपको आइडिया लग जाएगा कि यहाँ सतपुड़ा से स्टार्ट हो रहा है या माइकल रेंज से स्टार्ट हो रहा है या आपका विंध्याचल रेंज से स्टार्ट हो रहा है, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा, ठीक है। और एक आपको एक डेफिनेट ओवरव्यू होना चाहिए कि कहाँ पे कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। सियोनी डिस्ट्रिक्ट तो पता लगाना बहुत ईजी है क्योंकि वो बिल्कुल छिंदवाड़ा के साइड में है, ठीक है, और बालाघाट के पास में है, तो आपको ये डेफिनेट आइडिया लगना ही चाहिए, ठीक है, कि कहाँ पे कौन सा डिस्ट्रिक्ट है। तो सियोनी से स्टार्ट होता है, ठीक है, फिर उसके बाद नरसिंह, फिर उसके बाद छिंदवाड़ा में जाता है और नरसिंहपुर में जाके ख़त्म हो जाता है। तो वो तीन डिस्ट्रिक्ट है, सियोनी, छिंदवाड़ा एंड नरसिंहपुर, ठीक है। अब आपको रटना नहीं है, आपको बस बेसिकली एक बार फ्लो डायग्राम देखना है और आपको समझ में आ जाएगा कि यार हाँ ये तीन डिस्ट्रिक्ट से जाता है। अच्छा, अब इसकी खासियत है कि यहाँ पे एक छोटा सा वाटरफॉल बनाता है। तो जो छोटा सा वाटरफॉल है उसका निकनेम भी है कि छोटा धुआंधार वाटरफॉल, ठीक है, छोटा धुआंधार वाटरफॉल। और उसका रियल नाम है टोन्स घाट वाटरफॉल, टोन्स घाट वाटरफॉल, ठीक है, टोन्स घाट वाटरफॉल नाम है और उसका निकनेम भी है छोटा धुआंधार वाटरफॉल। और इसकी विशेषता भी ये है कि वहाँ के जो लोकल्स हैं वो लोग ये भी मानते हैं कि यहाँ पे जब पांडवा, पांडवास जो अपना वनवास वनवास काट रहे थे, जो नदी किनारे रह रहे थे तो फिर ये टोन्स नदी टोन्स नदी नहीं, टोन्स घाट वाटरफॉल, टोन्स रिवर अलग है, टोन्स घाट वाटरफॉल अलग है, ठीक है। टोन्स घाट रिवर वाटरफॉल के पास ही रह रहे थे, ठीक है, तो ये मान्यता है। तो इतना ही है, अब एक थ्री डी व्यू देख लेते हैं और ख़त्म कर लेते हैं बस। चलिए अब हम देखने वाले हैं थ्री डी व्यू शेर रिवर के ऊपर। तो बेसिकली आपका ये जो एरिया है ये आपका है सियोनी, ठीक है, ये है आपका सियोनी। और होता क्या है कि इस एरिया में बारिश होता है, आप ये देख रहे हो कि यह है माउंटेन रेंजेस, ठीक है, इस एरिया में बारिश होता है और ये धीरे धीरे रिवर फॉर्म होने लगता है, ठीक है। तो ये है आपका जो शेर रिवर है वो फॉर्म हो गया है, ठीक है। मैं एक्चुअली और पीछे ले जा सकता हूँ, ठीक है, बट कोई फ़ायदा नहीं है, वो बिल्कुल अलग ही, मतलब बहुत सारे रिवर्स आपको दिखने लग जाएंगे क्योंकि बहुत सारे ट्रिब्यूटरीज, छोटी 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 ट्रिब्यूटरी से बन के मिला है शेर रिवर, और शेर रिवर भी एक ट्रिब्यूटरी है नर्मदा का, इतनी बात तो आप जानते ही हो, ठीक है। तो फिर आपका जो शेर रिवर है वो अब आगे बढ़ने वाला है। यहाँ पे मेरे को एक चीज़ दिखाना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, वो है यहाँ पे इसके ऊपर एक वाटरफॉल्स बनता है, ठीक है। तो मैं वो वाटरफॉल्स दिखाना चाहता हूँ, टोन्स घाट, ठीक है, टोन्स घाट नाम का एक वाटरफॉल है, वो अभी थोड़ी देर में आएगा। तो I think ये है वो, हाँ, तो यही है वो टोन्स घाट नामक वाटरफॉल, ठीक है। ये <laughs> अभी ऐसा कुछ दिख नहीं रहा इसमें, ठीक है, माफ़ कर दीजिए अगर नहीं दिख रहा तो। ये है आपका टोन्स घाट नामक वाटरफॉल। तो ये बेसिकली आपका आता है कहाँ पे, नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो फिर आपका नरसिंहपुर में डिस्ट्रिक्ट में आपका आता है ये टोन्स घाट वाटरफॉल, ये है, ठीक है, टोन्स घाट वाटरफॉल, ठीक है। तो यहाँ पे ये आता है नरसिंहपुर में, और नरसिंहपुर से आपका अब ये सीधे जाना है कहाँ पे, वापस मतलब नरसिंहपुर में ही रहना है, क्योंकि अभी हम कहाँ पे जाने वाले हैं, अब हम सीधे जाने वाले हैं नर्मदा में, ठीक है। तो ये है आपकी शेर रिवर, अब ये धीरे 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 जाके नर्मदा से मिल जाएगा। तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे, ये है आपकी नर्मदा रिवर, तो यहाँ पे उससे मर्ज होने वाला है, ठीक है। ये आ गई है आपकी नर्मदा रिवर और उससे अभी मर्ज होने वाला है धीरे धीरे धीरे। तो अब मैंने पहले भी बात कही है कि एक छोटी सी भी रिवर हो उसकी थोड़ी बहुत ट्रिब्यूटरीज उधर रहती है, तो ये उसकी एक दूसरी ट्रिब्यूटरी है, ये उसकी तीसरी ट्रिब्यूटरी है, तो बहुत सारी छोटी छोटी नहर या ट्रिब्यूटरी से बन के बना है आपका शेर रिवर, और शेर रिवर खुद एक ट्रिब्यूटरी है नर्मदा का। तो ये है आपकी नर्मदा रिवर, उससे जाके मिल गया, ठीक है। ये है आपकी नर्मदा रिवर और ये है आपका शेर रिवर, और यहाँ पे उसका संगम हो गया कहाँ पे, नरसिंहपुर में। ओरिजिन कहाँ पे, सियोनी में। चलिए ख़त्म करते हैं। तो बेसिकली यहाँ से स्टार्ट होता है आपका शक्कर रिवर, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट होता है आपका शक्कर रिवर। शक्कर रिवर स्टार्ट होता है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में शक्कर रिवर स्टार्ट होता है। शक्कर रिवर एक छोटा सा एक एरिया है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, उसको कहते हैं अमरवाड़ा, ठीक है, अमरवाड़ा। तो ये बेसिकली आपका छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट है ये मान लो, ठीक है। और यहाँ पे आपका सतपुड़ा माउंटेन्स है और यहाँ पे एक छोटा सा एरिया है अमरवाड़ा, ठीक है, अमरवाड़ा डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आप, यहाँ पे बारिश होती है सतपुड़ा माउंटेन्स में और धीरे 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 पानी निकल के आता है और पानी यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है और यहाँ पे आपका जो शक्कर रिवर है वो फॉर्म होता है, ठीक है। अमरवाड़ा छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में ये स्टार्ट होता है। अच्छा, अब ये जाता रहता है, जाता रहता है, ठीक है, उतना बड़ा रिवर नहीं है और फिर नर्मदा, नर्मदा रिवर में ज्वाइन हो जाता है, नर्मदा का पानी में घुल जाता है ये, ठीक है। अच्छा, नर्मदा कौन से एरिया में जाता है? तो सबसे पहले देखना है कि सबसे पहले अपना स्टार्ट होता है छिंदवाड़ा में, ठीक है। छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में इसका ओरिजिन रहता है, ओरिजिन है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट। नोट्स में साफ बेटर लिखा रहेगा, ठीक है, छिंदवाड़ा में, छिंदवाड़ा में। और इसका जो एंड है, जो कॉन्फ्लुएंस है, कॉन्फ्लुएंस वो होता है आपका नर्मदा रिवर में, नर्मदा रिवर में। और ये नर्मदा रिवर में कहाँ जुड़ता है? ये जुड़ता है नरसिंहपुर में। नरसिंहपुर यानी कि छिंदवाड़ा के ऊपर एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है नरसिंहपुर। छिंदवाड़ा सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, उसके ऊपर एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट है नरसिंहपुर, उतना भी छोटा नहीं है बट छिंदवाड़ा से छोटा है। उसके ऊपर एक डिस्ट्रिक्ट है नरसिंहपुर, वहाँ पे गदरवारा नाम का एक छोटा सा जगह है गदरवारा, वहाँ पे जाके जुड़ता है। चलिए नोट्स में थोड़ा देख लेते हैं। तो बेसिकली ये है आपका रिवर, नर्मदा रिवर, और यहाँ पे नरसिंहपुर में शक्कर रिवर जाके ज्वाइन हो जाता है, ठीक है। अच्छा, एक दो चीज़ और देखना है कि आप इसका डायरेक्शन देख लो, ये इसका डायरेक्शन है नॉर्थ वेस्ट, ठीक है। ये आपका है नॉर्थ, ठीक है, और ये है आपका नॉर्थ वेस्ट, और शक्कर रिवर जाता है, उसका फ्लो है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में। चलिए अब थोड़ा कंटेंट देख लेते हैं, ठीक है। ये है कंटेंट। तो जैसे कि हमने बात की कि अमरवाड़ा एक छोटा सा जगह है छिंदवाड़ा में, वहाँ स्टार्ट होता है शक्कर रिवर, ठीक है। और उसके बाद ये नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में मूव होता है, अपन ने बात की थी, ये नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में मूव होता है, ठीक है। ये आपका है नर्मदा, ठीक है, और यहाँ पे इसको ऐसे जोड़ लेता है, ठीक है। और ये जुड़ता कहाँ पे है? नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में, नरसिंहपुर डिस्ट्रिक्ट में ज्वाइन होता है, ठीक है। और वो प्लेस का नाम है गदरवारा, ठीक है, गदरवारा, वहाँ ज्वाइन होता है शक्कर रिवर आपका। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ शक्कर रिवर का जो टेरिटोरियल मैप है गूगल अर्थ पे, वो आपको दिखाने वाला हूँ। उसके बाद हम एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। चलिए, ओके, सो ये है आपकी सतपुड़ा की माउंटेन्स। एक बार घुमा के दिखा देता हूँ। ये है आपका पूरा सतपुड़ा की माउंटेन्स, ठीक है, सतपुड़ा माउंटेन्स। तो यहाँ पे बारिश होता है, ठीक है, इस एरिया में बारिश होता है। तो आपको पता है कि बारिश होता है तो पानी नीचे आता है, ठीक है, माउंटेन्स में बारिश होता है तो नीचे नीचे पानी आता रहता है।
तो पानी जब नीचे आता रहता है तो फिर धीरे धीरे ये स्ट्रीम्स इकट्ठा होती है, ठीक है, और ये नदी का रूप लेने लग जाती है। तो ये धीरे धीरे नदी बनती जाती है। तो ये नदी है आपका शक्कर रिवर, ठीक है, ये है सतपुड़ा माउंटेन्स और ये है शक्कर रिवर। और यहाँ पे एक और नदी इस साइड में देख रहे होंगे, ठीक है, ये है लेफ्ट साइड में एक और नदी, ये है आपका सीता रवि रिवर, ठीक है, सीता रिवर रिवर, ठीक है। तो आप आगे बढ़ते जाइए तो फिर ये है आपका शक्कर रिवर आगे बढ़ता हुआ, और यहाँ पे वो किसी और रिवर के साथ उसने जोड़ लिया, ठीक है, और यहाँ पे अभी भी वो शक्कर रिवर ही कहलाएगा। ये है शक्कर रिवर, ये आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, ठीक है। अब इस एरिया में आके, ठीक है, इस एरिया में आके वो सीता रिवर रिवर के साथ मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे इस एरिया में आके सीता रिवर रिवर के साथ मिल जाता है। ये है शक्कर रिवर और ये है सीता रिवर रिवर, ठीक है। ये यहाँ पे मिल जाता है और आगे की ओर बढ़ता है, आगे आगे बढ़ता है। ये अभी भी शक्कर रिवर है, ठीक है, ये आगे आगे बढ़ता है, ठीक है, बढ़ते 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 ये आ गया अपना नर्मदा रिवर। ये है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है। शक्कर रिवर अब नर्मदा रिवर में बह जाता है, पूरा पूरा का पूरा पानी नर्मदा रिवर में चला जाता है। तो आपको पता ही होगा कि नर्मदा रिवर कितना दूर जाता है, वो अरेबियन सी में जाता है, ठीक है। तो ये वेस्ट की ओर जा रहा है, ठीक है, ये है नर्मदा रिवर, वो वेस्ट की ओर जा रहा है, और ये है आपका शक्कर रिवर, ठीक है, बढ़िया। ये है आपका सीता रिवर रिवर, ठीक है। सीता रिवर रिवर के बारे में खासियत है कि ये स्टार्ट होता है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, और शक्कर रिवर के जैसा ये भी नॉर्थ वेस्ट या नॉर्थ फ्लोइंग रिवर है, ठीक है। तो बात क्या क्या की, सबसे पहले छिंदवाड़ा में स्टार्ट होता है, छिंदवाड़ा, ठीक है, छिंदवाड़ा में स्टार्ट होता है, क्योंकि छिंदवाड़ा में ये शक्कर और सीता रिवर इसलिए स्टार्ट होता है क्योंकि ये दोनों ओरिजिनेट एक ही स्थल से होता है, वो है सतपुड़ा माउंटेन्स, ठीक है। छिंदवाड़ा के जस्ट बैक साइड में है सतपुड़ा माउंटेन्स, वहाँ से शक्कर और सीता रिवर रिवर स्टार्ट होते हैं, बोथ ऑफ देम, ठीक है। अच्छा, अब सीता रिवर रिवर की खासियत है कि ये डायरेक्टली नर्मदा में नहीं जाता, ये नर्मदा में नहीं गिरता, ये सबसे पहले ये सतपुड़ा से निकलता है और फिर यहाँ पे आपका जो शक्कर रिवर है उसके साथ ये मर्ज कर लेता है और शक्कर रिवर जाके नर्मदा में मर्ज करता है, ठीक है, इजी। तो मैंने बात ये की कि सीता रिवर रिवर, ठीक है, स्टार्ट होता है सतपुड़ा से, ठीक है, बट ये मर्ज होता है शक्कर रिवर में, ठीक है, शक्कर रिवर जाके मर्ज होता है आपके नर्मदा में, ठीक है, बहुत ईजी है। चलिए, तो सीता रिवर रिवर स्टार्ट होता है छिंदवाड़ा में और नियरली छिंदवाड़ा में ही ख़त्म हो जाता है। छिंदवाड़ा के अंदर ही ये शक्कर रिवर के साथ मर्ज हो जाता है। समझ में आ रहा है? चलिए, अच्छा, अब थोड़ा कंटेंट देख लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा गूगल मैप्स देखेंगे, उसके बाद एक दो चार एम सी क्यू सॉल्व करेंगे। चलिए, तो ये है आपका कंटेंट। तो आपने बात की थी कि ये छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्टार्ट होता है, ठीक है, और ये ट्रिब्यूटरी है शक्कर रिवर में। हमने बात की थी कि ये नर्मदा में डायरेक्टली ज्वाइन नहीं करता, ठीक है। कुछ सोर्सेज ये कहते हैं कि नर्मदा में डायरेक्टली ज्वाइन करता है, बट वो गलत है।
मैं आपको गूगल मैप्स में दिखाऊंगा कि ये डायरेक्टली ज्वाइन नहीं करता, ये डायरेक्टली ज्वाइन करता है शक्कर रिवर में, और शक्कर रिवर जाके नर्मदा में ज्वाइन, ठीक है। चलिए अच्छा, अब इसमें एक चीज़ है कि इसका जो फ्लो पैटर्न है, ये है आपका सीता रिवर रिवर, ठीक है, और ये है आपका शक्कर रिवर। इसका पैटर्न हमेशा चेंज होता रहता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मानसून की वजह से, मानसून या रेन की वजह से बहुत ज़्यादा फ्लडिंग होती है। तो फ्लडिंग की वजह से इसका जो डायरेक्शन है वो बार बार चेंज हो जाता है। उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट देख लो, बट फ्लडिंग होता है यहाँ पे। अच्छा, अब लास्ट चीज़ कि शक्कर रिवर के साथ ये ज्वाइंट होता है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। I repeat again, Shakkar river के साथ ये ज्वाइन होता है छिंदवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, और ऑफ कोर्स ये शक्कर रिवर की तरह ही है, ठीक है, तो ये नॉर्थ फ्लोइंग रिवर है। समझ में आ रहा है? चलिए अब थोड़ा सा एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। उससे पहले हम थोड़ा मैप देख लेते हैं गूगल मैप्स में, उसमें मैं दिखाऊंगा कि सीता रिवर रिवर कैसे फ्लो होता है। चलिए, तो ये एरिया है आपका सतपुड़ा माउंटेन्स, ओके, ये एरिया है पूरा सतपुड़ा माउंटेन्स। मैं एक बार घुमा के दिखा देता हूँ। तो ये एरिया है आपका सतपुड़ा माउंटेन्स, ठीक है, बढ़िया, एक बार घुमा देता हूँ, ठीक है, आपका ये है सतपुड़ा माउंटेन्स। तो बेसिकली क्या होता है कि यहाँ बारिश होती है, ठीक है, इस एरिया में बारिश होती है। तो बारिश जब होता है तो पानी नीचे आता है, ठीक है, पानी नीचे आते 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 आपका ये जो पानी है वो धीरे धीरे रिवर जैसा बन जाता है। तो बेसिकली ये है रिवर, और ये आपका रिवर है सीता रिवर रिवर, ठीक है, सीता रिवर रिवर, ठीक है। तो बेसिकली अब तो आप देख रहे हो कि ये इसमें बिल्कुल पानी नहीं है, तो फिर ये गूगल अर्थ वालों ने शायद गर्मी के मौसम में खींचा होगा, बट एनीवे जो भी हो, तो ये है सीता रिवर रिवर, ठीक है। तो ये है छिंदवाड़ा का एरिया, छिंदवाड़ा का प्लेन्स, ठीक है, और सीता रिवर रिवर आगे की ओर बढ़ रहा है, ठीक है, आगे की ओर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। यहाँ पे उसके साथ किसी एक रिवर ने ज्वाइन कर लिया, पर अभी भी उसको सीता रिवर रिवर कहेंगे। तो ये है रिवर, ठीक है, ये आगे की ओर जा रहा है, यहाँ के आगे की ओर जा रहा है, और यहाँ पे इस एरिया पे वो मिल गया है शक्कर रिवर के साथ, ठीक है, वो मिल गया है शक्कर रिवर के साथ, ये शक्कर रिवर के साथ मिल गया, ठीक है। अब शक्कर रिवर जाके मिल जाएगा नर्मदा रिवर में, ठीक है। ये है अपना सीता रिवर रिवर, ये है शक्कर रिवर, शक्कर रिवर आगे जाके मिल जाएगा नर्मदा रिवर में, ठीक है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कोलार रिवर के ऊपर। तो ये बेसिकली एक ट्रिब्यूटरी है नर्मदा का। अब MPPSC के पर्सपेक्टिव से उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बट थोड़ा सा इंपॉर्टेंट इसलिए रखता है क्योंकि ये टेक्निकली भोपाल की लाइफलाइन है। ये नहीं, इसके ऊपर जो डैम बना है कोलार डैम, वो भोपाल जो कैपिटल है एमपी का, उसकी टेक्निकली कह सकते हैं लाइफलाइन है। और ये बेसिकली तीन डिस्ट्रिक्ट से होके जाता है, सीहोर, भोपाल और रायसेन। सीहोर में ये पैदा होता है, मतलब ओरिजिन है इसका।
और रायसेन में जाके ख़त्म हो जाता है। तो बेसिकली ये है आपका मैप, ठीक है, और ये आप देख ही रहे हो, ये है आपका शानदार सा नर्मदा नर्मदा रिवर, ठीक है, और यहाँ पे ये है आपका कोलार रिवर, ठीक है। अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं, थोड़ा ओरिजिन देख लेते हैं, उसके बाद थोड़ा फ्लो देख लेते हैं और फिर उसका एंड कहाँ पे होता है वो भी देख। तो बेसिकली जो कोलार रिवर है उसका ओरिजिन स्टार्ट होता है सीहोर डिस्ट्रिक्ट में, और आपको विंध्या रेंज के बारे में तो थोड़ा तो आइडिया होगा। अगर विंध्या रेंज के बारे में आइडिया नहीं है तो बस अभी के लिए रट लो कि ये विंध्या रेंज में स्टार्ट होता है। दो इंपॉर्टेंट रेंजेस है, एक तो सतपुरा और एक है विंध्या रेंजेस। तो ये विंध्या रेंजेस में स्टार्ट होता है। अच्छा, तो अब ये गिरता कहाँ पे है? ये जाके गिरता है नर्मदा रिवर में। तो एक और चीज़ देख लो कि यहाँ पे एक है एरिया बिल्किसगंज, ठीक है। बिल्किसगंज थोड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको थोड़ा देख लो। बिल्किसगंज वो है सीहोर डिस्ट्रिक्ट में और वो विंध्या रेंज का एक पार्ट है। वहाँ पे ये स्टार्ट होता है आपका कोलार रिवर, ठीक है। तो यहाँ पे स्टार्ट होता है सीहोर में, ठीक है, और यहाँ पे है आपकी विंध्या रेंजेस, तो यहाँ पे वो स्टार्ट होता है। तो और ये फिर बेसिकली भोपाल में जाता है। अच्छा, सीहोर और भोपाल, ये है आपका भोपाल, ठीक है, और यहाँ पे है आपका सीहोर। इन दोनों के बीच में, टेक्निकली बीच कह सकते हैं, यहाँ पे एक डैम बना है कोलार डैम। चलो उसके बारे में थोड़ा बाद में देखते हैं, अभी थोड़ा एंड देखते हैं, ठीक है। तो इस, इसका एंड कहाँ पे होता है? नसरुल्लागंज इन रायसेन डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। नसरुल्लागंज रायसेन डिस्ट्रिक्ट, ये नर्मदा जा, से जाके मिल जाती है, ठीक है। अब ये बहुत सारे रिवर्स है जो नर्मदा से जाके मिलता है, ठीक है, यहाँ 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 यहाँ। तो उसमें से मेजॉरिटी इंपॉर्टेंट वाला है तवा, तवा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर एक है शक्कर, फिर एक है कोलार, ठीक है। तो और भी रिवर्स है जैसे चोरल हुआ, बहुत सारे रिवर्स है, और एक दो गुजरात में भी है, बट तवा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब वो क्यों इंपॉर्टेंट है? एक तो वो लॉन्गेस्ट ब्रिज बनाता है, लॉन्गेस्ट डैम बनाता है, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो छोड़ो अभी बात की बात है। अच्छा, सबसे पहले फ्लो स्टेट, सिर्फ एक ही स्टेट में बहता है, एक ही स्टेट में इसका ओरिजिन होता है और एक ही स्टेट में जाके इसका ख़त्म होता है, ठीक है। तो एमपी में जो भी नर्मदा से जो भी मिलने वाली रिवर्स है, मेजॉरिटी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उनका एंड यही होता है, ठीक है। मतलब बेसिकली वो स्टार्ट एमपी में ही होता है और एमपी में जाके ख़त्म हो जाता है। अच्छा, अब डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट है तीन, सीहोर, भोपाल और रायसेन। और उसका फ्लो ड्रेनेज उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, one three four seven square kilometre, ठीक है, इसका फ्लो ड्रेनेज। अच्छा, अब फ्लो ड्रेनेज क्या होता है, ड्रेनेज बेसिन क्या होता है? तो बेसिकली होता क्या है, जैसे ये आपका रिवर है, ठीक है, ये आपका रिवर है, उससे छोटी मोटी ट्रिब्यूटरीज उससे आके मिलती है, ठीक है, ये छोटी मोटी ट्रिब्यूटरीज उससे आके मिलती है। तो ये जो पूरा एरिया है, ये जो पूरा एरिया है उसको कहते हैं आपका कैचमेंट एरिया या आपका ड्रेनेज बेसिन।
तो आपका जो कोलार रिवर है उसका ड्रेनेज बेसिन ये है। और अगर आप ड्रेनेज बेसिन जैसे नर्मदा का हुआ तो ये है नर्मदा की ट्रिब्यूटरीज, ठीक है, बाकी सब ट्रिब्यूटरीज, तो उसका ड्रेनेज बेसिन भी बहुत बड़ा है। तो ये है नर्मदा का ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। और वैसे ही ये है यहाँ पे, ठीक है, ये है आपका कोलार रिवर का ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। कोलार रिवर की भी ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है, भले ही कोलार रिवर ट्रिब्यूटरी है नर्मदा की, बट कोलार रिवर की भी ट्रिब्यूटरीज है। अच्छा, अब इसका फ्लो लेंथ ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, 101 किलोमीटर, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये है 101 किलोमीटर। अब एक दो फैक्ट्स देख लेते हैं और एक डैम के बारे में देख लेते हैं। एक्चुअली दो डैम्स है इसके ऊपर, ठीक है, तो वो दोनों डैम्स के ऊपर एक दो लाइन पढ़ लेते हैं, उससे ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। चलिए, अच्छा, तो हमने अभी देखा कि इसका डायरेक्शन तो देख ही लिया, तो ये टेक्निकली ऐसे जाता है। तो ये इसका एक्चुअली फ्लो पता है कैसा है, अ, इसका फ्लो आपका जो सीहोर है, ठीक है, सीहोर से ये निकलता है, फिर एमपी, फिर भोपाल में क्रॉस होता है, फिर वो थोड़ा रायसेन में जाता है, फिर यूँ ऐसा जाता है, ठीक है। तो इसका डायरेक्शन ऐसा है, बट ओवरऑल ये कह सकते हैं कि ये साउथ की ओर है, साउथ डायरेक्शन की ओर है, नीचे की ओर है, ठीक है। अच्छा, it's a right bank tributary of Narmada, तो ऑब्वियसली बात है, ठीक है। अब इसमें सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके ऊपर कोलार डैम कंस्ट्रक्ट किया गया। अब कोलार डैम की खासियत क्या है कि टेक्निकली भोपाल जो आपका जो कैपिटल सिटी है, ठीक है, जो आपका जो भोपाल है, ये आपका भोपाल है, तो यहाँ पे बहुत बड़ा तालाब है अपर लेक, ठीक है, अपर लेक। मैं भोपाल से हूँ, मैं बहुत बार घूम चुका हूँ, ठीक है, इलेवेंथ ट्वेल्थ यहीं, बिल्कुल यहीं घूमता रहता था मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में। तो अगर आप भोपाल से हो तो आपको डेफिनेटली आइडिया होगा, और कभी भी आप भोपाल आओगे तो डेफिनेटली एक बार अपर लेक ज़रूर देखोगे, और एमपी में आप हो तो फिर डेफिनेटली एक बार भोपाल ज़रूर देखोगे। चलिए, जो भी हो, तो भोपाल का पानी यूज़ होता था किसके लिए, आ, कह सकते हैं इरिगेशन तो नहीं कह सकते हैं, जो आपका ड्रिंकिंग यूज़ है, इंडस्ट्रियल यूज़ है, उसके लिए अपर लेक यूज़ होता था। बट अब रिसेंटली पॉपुलेशन इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि यहाँ पे अपर लेक का पानी बिल्कुल नीचे हो जाता है समर सीज़न में। तो क्या हुआ कि यहाँ पे डिसाइड किया गया कि चलो अब कोलार जो रिवर है वो थोड़ा सा निकलता है, उसके ऊपर एक डैम बना देते हैं। तो जब डैम बना तो यहाँ पे बन गया सॉलिड सा कोलार रिजर्वायर। अब इस डैम से सिंचाई, फिर ड्रिंकिंग वाटर, इंडस्ट्रियल यूज़, उसके लिए अब भोपाल के लिए निकाला जाता है। तो ये टेक्निकली अब भोपाल का एक लाइफलाइन बन गया है। कोलार रिवर का जो पानी है भोपाल के लिए लाइफलाइन बन गया है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये रिवर भोपाल के लिए, ठीक है।
एक और छोटा सा डैम है, ये आपका जैसे रिजर्वायर बना दिया यहाँ पे कोलार डैम, ठीक है, कोलार डैम और कोलार रिवर। उसके आगे ही थोड़ा एक है झोलियापुर डैम, ठीक है, झोलियापुर डैम छोटा सा डैम है। कोलार डैम भी छोटा सा ही है, बट भोपाल के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट डैम है। और उससे एक छोटा सा और डैम है वो रायसेन के पास आता है, वो है झोलियापुर डैम। तो ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो हमने बात की Kolar dam, Kolar river origin होता है कहाँ पे, सीहोर में। इसका लेंथ कितना है, 101 किलोमीटर। इसका जो टोटल जो कौन से तीन डिस्ट्रिक्ट से जाता है वो है आपका सीहोर, रायसेन और भोपाल। और कहाँ जाके गिरता है, नसरुल्लागंज आपका रायसेन में। चलिए अब देखते हैं three D view. Three D view Google में बड़ा मज़ा आएगा आपको। तो चलिए अब हम बात करने वाले हैं कोलार रिवर के ऊपर, ठीक है। तो ये है बेसिकली थ्री डी व्यू। तो हमें जाना है सबसे पहले कहाँ पे, सीहोर में। सीहोर में इसका जन्म होता है। अब प्रॉब्लम क्या है कि ये है सीहोर, ठीक है, ये है सीहोर। तो टेक्निकली यहाँ से स्टार्ट होता है आपका कोलार रिवर। बट प्रॉब्लम क्या है कि ये जो कोलार रिवर है वो विंध्याचल माउंटेन से स्टार्ट होती है। अब विंध्याचल माउंटेन से स्टार्ट होती है तो बहुत सारे छोटे छोटे रिवर्स मिलके ये मर्ज होके बनता है कोलार रिवर, ठीक है। मतलब मोस्ट ऑफ the reverse भी ऐसे ही बनते हैं। अब प्रॉब्लम क्या है कि गूगल मैप में ये दिखा नहीं पा रहे हैं कि देखो प्रॉब्लम क्या है, यहाँ पे यहाँ से छोटे छोटे जो रिवर्स हैं, ठीक है, ये बन के बन रही है आपकी कोलार रिवर, ठीक है। तो ये एक छोटा सा रिवर है, ये एक छोटा सा रिवर है, ये एक छोटा सा रिवर है। अब इनमें से कोलार रिवर कौन सा है ये दिखाना थोड़ा मुश्किल है, ठीक है। तो इसका जो रियल फेस है, रियल जो विराट रूप होता है वो आता है कोलार डैम के बाद, ठीक है, कोलार डैम। तो मैं सबसे पहले दिखाता हूँ कोलार डैम। अब ये कोलार डैम है कहाँ पे, भोपाल और सीहोर के बीचों बीच है, ठीक है, भोपाल और सीहोर के बीचों बीच है। तो ये है आपकी कोलार रिवर, ठीक है, ये है आपकी कोलार रिवर, ठीक है, बढ़िया से दिख रहा है ना, ये है आपकी कोलार रिवर। अब कोलार रिवर आगे हम जा रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे आपका बन गया है कोलार रिजर्वायर, ठीक है, कोलार डैम के सामने है कोलार रिजर्वायर। बात तो बहुत सिंपल है, ये तो मैंने बहुत बार बताया है कि आप रिवर जो जा रहा है उसके सामने आप डैम बना दो तो बिल्कुल एक तालाब जैसा एक एरिया बन जाता है, उसको कहते हैं रिजर्वायर। तो वैसे ही ये है आपका कोलार डैम का रिजर्वायर। अच्छा, अब मैं दिखाता हूँ आपको कोलार डैम। तो ये है बेसिकली आपका कोलार डैम। अगर आप भोपाल आने वाले हो तो एक बार मुझे बता देना, मैं आपको घुमाऊंगा। बहुत प्यारी जगह है, बहुत बहुत ही सेक्सी जगह है, बहुत प्यारी जगह है, ठीक है। बहुत टाइम वेस्ट किया है मैंने यहाँ पे कॉलेज टाइम में, ठीक है। तो ये है आपका कोलार डैम और इसको देखने का मज़ा सबसे ज़्यादा है कहाँ पे, किस टाइम पे, मानसून सीज़न में।
तो अभी ये इन लोगों ने शायद फ़ोटो, जो गूगल अर्थ का जो फ़ोटो है, इन लोगों ने शायद गर्मी के मौसम में लिया है, क्योंकि पता इसलिए चल रहा है क्योंकि यहाँ पे जो कोलार डैम का जो गेट है, ठीक है, एक तो बारिश के बाद ये पूरा भर जाता है और ये यहाँ से बहने लगता है, ठीक है। तो ये अभी बिल्कुल सूखा हुआ है, तो ये गर्मी के टाइम पे ही लिया है गूगल वालों ने, ठीक है। तो वो अलग बात है, ठीक है। तो ये है आपका कोलार डैम और यहाँ पे है उसका गेट। तो MPPSC की पर्सपेक्टिव से उतना कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है कोलार डैम और Kolar river. Kolar overall river इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको शायद मैंने लेक्चर में भी बताया है, क्योंकि जो भोपाल है, जो एमपी का कैपिटल है, उसकी लाइफलाइन कह सकते हो, ठीक है। क्योंकि पहले तो था अपर लेक, अब अपर लेक पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आने लग गया है क्योंकि भी, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है भोपाल का। तो उसको कम करने के लिए यहाँ का जो इरिगेशन का पानी यहाँ से लिया जाता है, इरिगेशन और इवन जो पानी का, पीने का पानी है वो यहीं से आता है। जो नए कॉलोनीज़ जो भोपाल में बन रहे हैं उसको पानी यहाँ से ही आता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल नर्व है भोपाल का, तो अगर ये सूख गया तो हम लोग की बैंड बजने वाली है, ठीक है। तो ये है आपका कोलार डैम, ठीक है। और अब हम चलते हैं आगे, ठीक है। तो अब चलना है आगे, तो फिर अब चलते हैं आगे। तो इसकी खासियत है क्योंकि ये थोड़ा घूम जाता है, ठीक है। ये अब जो रिवर है ये अब थोड़ा घूम जाता है, तो अब यहाँ पे आ गया। अब ये बिल्कुल थोड़ा गायब हो जाएगा, ठीक है। ये बिल्कुल थोड़ी देर बाद गायब हो जाएगा। और यहाँ पे एक और डैम बनाता है, ठीक है। ये है एक और डैम, मैं दिखाता हूँ। हाँ, तो ये है डैम, जोलियापुर डैम, ठीक है। ये है आपका जोलियापुर डैम। ये कोलार के सामने बहुत छोटा सा डैम है, ठीक है। अगर जोलियापुर अगर बस पूछ लिया कि कहाँ पे बना है, किस रिवर पे बना है, तो आपको कोलार डैम मार्क करके आना है, उससे ज़्यादा कुछ याद करने लायक नहीं है। तो दो डैम हैं, एक तो है कोलार डैम और दूसरा है जोलियापुर डैम, ठीक है। अब इसके बाद आपका जो रिवर है वो बढ़ रहा है आगे। अब ये जाने वा-, जाने वाला है रायसेन में। रायसेन में अब पहुंच गए हैं। अब ये जाके मिलने वाला है नर्मदा रिवर से, ठीक है। ये है आपका क्या, कोलार रिवर। अब ये जाके मिलने वाला है नर्मदा रिवर से। थोड़ा स्टक हो गया है, ठीक है, एक मिनट। हाँ चलिए, अब ये आगे बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। अब ये मिलने वाला है नर्मदा में। तो मैं थोड़ा सा ना एक्सपेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो ये आ गई है आपकी नर्मदा, ठीक है। ये आपको दिख रहा है, ये है आपकी नर्मदा, ये है आपकी कोलार रिवर।
ठीक है, और ये है आपकी नर्मदा रिवर। तो ये डेफिनेटली लिया गया है समर सीज़न में, क्योंकि आपको आइडिया लग ही गया है, क्योंकि इसका पानी भी, नर्मदा का पानी भी नीचे ही है, ठीक है। तो ये है आपका कोलार रिवर और यहाँ पे वो नर्मदा रिवर से जाके मिल गया है। अच्छा, अब नर्मदा रिवर कहाँ जाके मिलता है? नर्मदा रिवर जाके मिलता है आपका अरेबियन सी में। तो देख ही रहे हो, कोलार रिवर तो बिल्कुल गायब ही हो गया है, ठीक है। ये पूरा है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है। चलिए, तो ये है आपका तवा रिवर, ठीक है। तो बेसिकली तवा रिवर दो जगह से स्टार्ट होता है। कुछ बुक्स इसको कहती है कि ये पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से स्टार्ट होता है और कुछ बुक्स इसको कहते हैं कि ये बैतूल से स्टार्ट होता है। तो एक्चुअली दोनों सही है, दोनों जगह से ये स्टार्ट होता है। दो ब्रांचेस हैं, ठीक है, दो ब्रांचेस है तवा रिवर के। एक स्टार्ट होता है आपका पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से, ठीक है, पचमढ़ी होशंगाबाद में, ठीक है, पचमढ़ी होशंगाबाद साइड से, और दूसरा स्टार्ट होता है बैतूल से। और ये एक्चुअली सतपुड़ा रिजर्वायर में जाके मिल जाती है और मेन तवा रिवर सतपुड़ा रिवर से निकल के आती है। चलिए तो मैं डिटेल में समझाता हूँ, अभी बस एक थोड़ा सा बेसिक देख लो। तो ये है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपका नर्मदा रिवर। और तवा स्टार्ट होता है आपका let's say Pachmarhi से, पचमढ़ी से स्टार्ट होता है और होशंगाबाद, ठीक है, होशंगाबाद में आके ख़त्म हो जाता है। चलिए अब थोड़ा डिटेल में देखते हैं इसके बारे में। तो आप देख रहे हैं यह है डिटेल्ड व्यू, ठीक है, तवा रिवर का डिटेल्ड व्यू। तो मैंने बात कही थी कि तवा रिवर दो जगह से स्टार्ट होता है। पहला है आपका महादेव हिल्स, ठीक है, महादेव हिल्स, ये है आपका पचमढ़ी में, पचमढ़ी, ठीक है, पचमढ़ी में। और पचमढ़ी कहाँ पे है? होशंगाबाद में। आप शायद पचमढ़ी गए होंगे, अगर आप भोपाली, अगर आप एमपी वाले हो तो पचमढ़ी कभी ना कभी तो गए होंगे, या कभी ना कभी तो आप जाओगे ही पचमढ़ी, ठीक है, टेंशन मत लीजिए। तो बहुत शानदार, बहुत सी खूबसूरत सी जगह है, ठीक है, पचमढ़ी। तो एक है पचमढ़ी, ठीक है, और दूसरा है बैतूल, बैतूल, ठीक है। ये दो जगह से स्टार्ट होता है, एक है पचमढ़ी और दूसरा है बैतूल। तो कुछ बुक्स इसको पचमढ़ी कहती है, कुछ बुक्स इसको बैतूल कहती है, विकिपीडिया इसको बैतूल कहता है, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आया तो हम क्या मार्क करेंगे, तो वो एग्जैक्ट आंसर नहीं देंगे। एक्स फॉर एग्जांपल अगर वो पूछेंगे कि ओरिजिन ऑफ तवा रिवर कहाँ है, तो वो MPPSC वाले ऐसे सेट करेंगे पचमढ़ी, ठीक है, फिर वो सेट करेंगे भोपाल, फिर वो सेट करेंगे शिवपुरी, फिर वो सेट करेंगे मुरैना, बट वो बैतूल ऐड नहीं करेंगे, ठीक है। तो बैतूल या पचमढ़ी में थोड़ा कन्फ्यूजन है, बट ट्रूथ है कि पचमढ़ी और बैतूल से दोनों जगह से ही आता है, ठीक है। और ये सतपुड़ा रिजर्व में, सतपुड़ा रिजर्वायर में आके पानी इसका आ जाता है और फिर वहाँ से एक होके जाता है। मैं अभी दिखाता हूँ ये स्लाइड में। तो सबसे पहले मुझे इसे हटाने तो ठीक है। तो आप देख रहे हैं ये है आपका पचमढ़ी, ये है आपका पचमढ़ी के माउंटेन्स, ठीक है। और यहाँ पे एक हिल है महादेव हिल्स, ठीक है, बहुत प्यारी जगह है महादेव हिल्स, आपको जाना चाहिए, ठीक है, महादेव हिल्स। और ये है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में, पचमढ़ी है होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ से बहुत, यहाँ पे इस एरिया में बारिश होती है तो फिर यहाँ पे ये पानी नीचे नीचे आता रहता है, ठीक है, ये पानी नीचे नीचे आता है और फिर ये सतपुड़ा और ये तवा का पार्ट ए बन जाता है, ठीक है, तवा रिवर का पार्ट ए बन जाता है। और दूसरा पार्ट बी है ये बैतूल से आता है, ठीक है, ये दोनों यहाँ से, ये बैतूल वाला यहाँ पे आता है और ये पचमढ़ी वाला यहाँ पे आता है। और एक रिजर्वायर है सतपुड़ा रिजर्वायर, यहाँ पे ये पानी अक्यूमुलेट हो जाता है। अच्छा, पानी अक्यूमुलेट होने के बाद क्या होता है? पानी अक्यूमुलेट होने के बाद ये सीधा सा एक रिवर होके ये जाता रहता है, ठीक है, ये एक रिवर होके जाता रहता है। बात समझ में आया? ठीक है, एक है पार्ट ए और एक है दूसरा part B. Part A start होता है आपका पचमढ़ी साइड से, होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट से, और दूसरा है पार्ट बी बैतूल डिस्ट्रिक्ट से। बट एक चीज़ देखना है, अगर पचमढ़ी भी हो बैतूल भी हो, स्टार्ट होता ये है सतपुड़ा माउंटेन से, ठीक है, सतपुड़ा माउंटेन से स्टार्ट होता है। बैतूल में भी सतपुड़ा माउंटेन्स है, ठीक है, और ये भी महादेव हिल्स और ये जो पचमढ़ी की जो भी हिल्स है वो सतपुड़ा का ही पार्ट है, ठीक है। तो अगर टेक्निकली पूछे तो कहाँ से स्टार्ट होता है तवा रिवर? तवा रिवर स्टार्ट होता है सतपुड़ा माउंटेन से। चलिए, अच्छा, तो आपका जो रिवर है तवा रिवर वो यहाँ तक पहुँच गया, ठीक है, तवा रिवर यहाँ तक पहुँच गया। अब यहाँ पे एक डैम बना है, ठीक है। तो क्या होता है कि आपका जो रिवर है जो तेज़ी से अगर आता है उसके सामने आप कुछ ऑब्स्ट्रक्शन रख दो, जैसे आप डैम बना दो, तो क्या हो जाता है वो डैम फिल कर देता है, पानी फिल कर देता है, ठीक है, एक रिजर्वायर बना देता है। तो क्या हुआ, तो तवा रिवर 1958 में यहाँ पे एक डैम बना दिया, ठीक है, ये तवा डैम बना दिया यहाँ पे। तो ये एक बहुत बड़ा रिजर्वायर बन गया। तो ये बेसिकली यहाँ पे एक फॉरेस्ट था, बोरी फॉरेस्ट, उसको उसने सबमर्ज कर दिया, बहुत सारे जीव जंतु मरे, पर वो सब बात की पहले की बात है, अब जान दो जो भी हो। तो बेसिकली हो क्या रहा है कि ये वन ऑफ the reason इसको बनाया इसलिए गया था कि यहाँ से थोड़ा पानी डाइवर्ट कर दिया जाए। तो पानी आप देख रहे हैं कि ये जो है आपका रिजर्वायर है, ये आपका रिजर्वायर है, ठीक है, और ये आपका डैम है, ये जो ब्लैक में है ये आपका डैम है, ठीक है। डैम से आपने एक पार्ट आपने तवा कैनाल से भेजा और दूसरा बाकी ये है आपका तवा रिवर, ठीक है, ये आपका तवा रिवर है। तो ये जो तवा कैनाल है ये जाता है आपके खरगोन एरिया में, पूरा वेस्ट, नर्मदा की तरह ये पूरा वेस्ट की ओर चला जाता है। वेस्ट की ओर इसलिए जाता है क्योंकि जो कॉटन रिच एरिया है, ठीक है, जहाँ पे कॉटन ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, उसमें इवन तो कॉटन को उतनी ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है, बट उस एरिया में ये लोग पानी बेचते हैं, ठीक है, क्योंकि खरगोन खंडवा उस एरिया में ये जो एक्सट्रीम मालवा और अलीराजपुर ये जो एरिया है वहाँ पे पानी की थोड़ी किल्लत है।
तो ये जो तवा कैनल के, तवा कैनाल थ्रू ये पानी वहाँ पे डाइवर्ट किया जाता है, ठीक है। तो मैंने बात किया कि यहाँ पे, यहाँ पे हमने बात की 1958 में तवा जो रिवर है उसके ऊपर एक इन लोगों ने डैम बना दिया। डैम की वजह से एक रिजर्वायर बन गया, ठीक है। रिजर्वायर की वजह से जो फॉरेस्ट था उस एरिया के वो काफ़ी सबमर्ज हो गए, ठीक है। अब डैम इसलिए उस वक्त बनाया गया था क्योंकि उनको एक कनाल डाइवर्ट करना था, ठीक है। उस कनाल का नाम है तवा कनाल या तवा नहर, ठीक है, तवा नहर या तवा कनाल। तो उसके बाद ये डाइवर्ट हुआ तो कुछ पानी इस तरफ चला गया और ये जो, ये जो पानी है, ठीक है, ये अभी भी तवा रिवर ही कहा जाता है। अच्छा, अब ये जो तवा डैम है, ये जो तवा डैम है ये एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है, एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है। आई रिपीट अगेन, ये तवा डैम एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट डैम है। अच्छा, मैं एक मिनट ये सब चीज़ें साफ कर देता हूँ, गंदा लग रहा है, ठीक है। उसके बाद ये जो तवा रिवर है वो आगे जाता है और ये मिलता है, इसके ऊपर एक बना हुआ है ब्रिज, तवा ब्रिज, ठीक है। ये ब्रिज बना है तवा ब्रिज, ये एमपी का सबसे बड़ा ब्रिज है, ठीक है। हमने तो फिर क्या याद किया, इस रिवर के ऊपर यानी कि तवा रिवर के ऊपर सबसे बड़ा डैम है, सबसे लंबा डैम है तवा डैम, और सबसे बड़ा ब्रिज भी तवा ब्रिज भी इस इस रिवर के ऊपर भी है, ठीक है। उसके बाद ये होशंगाबाद साइड में, होशंगाबाद थोड़ा सा एरिया में ये नर्मदा के साथ मिल जाता है और नर्मदा आपको पता है कि अरेबियन सी में मिल जाता है, ठीक है। तो एक और बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे है आपका पचमढ़ी हिल्स, ठीक है। पचमढ़ी हिल्स में जब तवा, जब यहाँ पे बारिश होती है तो बहुत सारे वाटरफॉल्स बनते हैं, बहुत प्यारे वाटरफॉल्स मिलते हैं आपको। बारिश के टाइम पे जाना चाहिए, बहुत प्यारी जगह है पचमढ़ी, ठीक है। तो यहाँ पे एक है बी फॉल्स, ठीक है, ये एक बहुत प्यारा वाटरफॉल है। फिर उसके पास है डचेस फॉल, तो ये है आपका डचेस फॉल, ये है। फिर है उसके बाद रजत फॉल, ठीक है, उसके बाद है अप्सरा फॉल। तो ये चार, तीन चार फॉल्स है जो आपको याद करना है। अभी याद करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये लेक्चर है तवा के ऊपर। मैं एक स्पेसिफिक लेक्चर बनाऊंगा सिर्फ वाटरफॉल्स के लिए, बहुत मज़ा आएगा। मैं उसमें गूगल, गूगल मैप्स में थ्री डी व्यूज़ दिखाऊंगा, बट अभी के लिए बस तवा के बारे में याद करना है। तो यहाँ पे यह है पचमढ़ी, ठीक है, यह है पचमढ़ी एरिया। पचमढ़ी कहाँ पे है? होशंगाबाद में। पचमढ़ी साइड से थोड़ा सा पानी आता है तवा का, फिर बैतूल साइड से भी तवा पे तवा का पानी आता है। ये मिलता है सतपुड़ा रिजर्वायर में। फिर एक होके ये तवा रिवर बनता है और यहाँ पे एक डैम बना दिया तो उसकी वजह से एक रिजर्वायर बन गया। फिर यहाँ से एक नहर निकाला गया है तवा कैनाल, और तवा कैनाल किस लिए यूज़ होता है? सिंचाई करने के लिए। कहाँ पे? खरगोन खंडवा एरिया में, बहुत वेस्ट में। अब इसका प्रॉब्लम यह है कि ये जो कैनाल है इसको लंबा करते ही जा रहे हैं, तो ये कहाँ रुक गया है इसका कोई किसी को कुछ आइडिया नहीं है अभी, ठीक है। उसके बाद ये जो वाला पार्ट है ये नर्मदा में मिल जाता है, ठीक है। अच्छा, ये आपको बेसिक मैप है। अब मैं आपको थ्री डी मैप दिखाता हूँ गूगल मैप में, बड़ा मज़ा आएगा आपको, एक्चुअली जल्दी समझ में आ जाएगा। चलिए, अच्छा, तवा रिवर को जानने से पहले हमें देखना होगा कि तवा रिवर के दो ब्रांचेस है, ठीक है। एक ब्रांच बैतूल से आता है और दूसरा ब्रांच पचमढ़ी से आता है, ठीक है। दो ब्रांचेस है, एक बैतूल से आता है और दूसरा पचमढ़ी से। तो सबसे पहले हम पचमढ़ी वाला ब्रांच देखते हैं। तो ये है आपका महादेव हिल, ठीक है, इसके ऊपर है महादेव टेम्पल, यह है पचमढ़ी, ठीक है, पचमढ़ी है हिल स्टेशन होशंगाबाद में। तो सबसे पहले यहाँ इस एरिया में बारिश होती है, ठीक है, बारिश की वजह से जो पानी है वो नीचे आता है, ठीक है, पानी नीचे गिरता है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है, बारिश का पानी नीचे आता है। तो नीचे आने की वजह से ये यहाँ पे मतलब धीरे धीरे यहाँ पे इकट्ठा होने लगता है और वो एक टाइप का रिवर बनने लगता है। अब यहाँ से वो रिवर निकलते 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 आपको जाना है एक एरिया पे, वो है सतपुड़ा रिजर्वायर। मैं अभी दिखाता हूँ, ठीक है। तो मेरे को बस एक बार गोल घुमाने दो उसको, ठीक है, आपने गोल घुमा दिया, ठीक है। चलिए अब मैं इसको थोड़ा नीचे करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है, और यहाँ आपका महादेव हिल्स, ठीक है, महादेव हिल्स यहाँ पे था। तो यहाँ पे एक और ब्रांच आता है, वो है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है, यहाँ से आता है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है, ये जो दिख रहा है आपको ये है बैतूल वाला ब्रांच। और यहाँ से एक आता है, यहाँ से महादेव वाला ब्रांच आता है, यानी कि पचमढ़ी वाला ब्रांच, और ये यहाँ पे मिल जाते हैं, ये दोनों ब्रांचेस यहाँ मिल जाते हैं, ठीक है, सतपुड़ा रिजर्वायर में, ठीक है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, ये है बैतूल वाला ब्रांच, ठीक है, बैतूल वाला ब्रांच बैतूल से आता है, और दूसरा है महादेव वाला ब्रांच, ठीक है, यानी कि पचमढ़ी वाला, यहाँ से वो पचमढ़ी वाला ब्रांच आता है। तो यहाँ पे पानी इकट्ठा होता है, ये है आपका सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है, ये है आपका सतपुड़ा रिजर्वायर, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे थोड़ा पानी इकट्ठा होने के बाद वो फिर से तवा नदी, ठीक है, मतलब आगे बढ़ता रहता है, ये बढ़ने लग गया फिर से तवा रिवर, ठीक है, ये है आपका तवा रिवर, ये जा रहा है। अच्छा, अब मेन चीज़ ये चलते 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 ये खुद का एक रिजर्वायर बना देता है, ठीक है, खुद का एक रिजर्वायर बना देता है, मैं वो दिखाता हूँ आपको। तो ये है आपका तवा रिवर, ठीक है, और यहाँ पे हम आ गए हैं रिजर्वायर पे। तो यहाँ पे बेसिकली एक डैम बना है, मैं दिखाता हूँ वो डैम। तो यहाँ पे एक डैम बन गया है, तो डैम की वजह से पानी यहाँ पे एक्यूमुलेट हो गया है, तो इसको कहते हैं तवा रिजर्वायर, ठीक है, ये है आपका तवा रिजर्वायर, ठीक है, ये बड़ा सा रिजर्वायर, ठीक है, ये है लेक जैसा जो बन गया है वो है आपका तवा रिजर्वायर। तो मैं अब दिखाता हूँ आपको जो वो डैम है, तो ये है वो डैम, ठीक है, ये है तवा डैम। मैं एक मिनट इसको दिखाता हूँ, ओके, तो ये है वो वाला डैम, एक मिनट, ओके। तो ये है वो वाला डैम, ठीक है। ये है रिजर्वायर, तवा रिजर्वायर, और ये है तवा डैम, ठीक है। ये है डैम और ये है तवा रिजर्वायर। अच्छा, तो ये क्या है? तो ये बेसिकली तवा रिवर वापस से तवा रिवर ही है, ठीक है। मैं फिर से दोहराता हूँ, ये है तवा रिवर, ठीक है, ये है तवा रिजर्वायर, और पीछे भी जो था वो भी तवा रिवर ही था, और ये है तवा डैम, ठीक है, ये है तवा डैम, तवा रिजर्वायर, तवा डैम, और वापस से ये है तवा रिवर। अच्छा, इसमें एक इंपॉर्टेंट सी चीज़ देखनी है, ठीक है, मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। तो यहाँ से, ठीक है, थोड़ा सा पानी हमारे एमपी के इंजीनियर्स ने इसको डाइवर्ट कर दिया है, ठीक है। तो ये आपका तवा रिवर है और यहाँ से एक थोड़ा सा पानी तवा चैनल से डाइवर्ट किया, ये एक चैनल बना दिया है, ठीक है। यहाँ पे उन लोगों ने रिजर्वायर बना दिया, ठीक है। कमाल की इंजीनियरिंग की है उन लोगों ने यहाँ पे। यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने डैम बना दिया, फिर मेन जो पानी वो जा रहा है वो है तवा रिवर, ठीक है, और एक चैनल निकाल दिया इन लोगों ने यहाँ से, ठीक है, यहाँ से एक चैनल निकाल दिया। तो ये है आपका तवा चैनल, ठीक है, ये है आपका तवा चैनल। तो ये तवा चैनल एक्चुअली जाता है बहुत दूर तक, ठीक है, ये तवा चैनल जाता है बहुत दूर तक, ठीक है। ये आप देख रहे हैं, ये है आपका रिजर्वायर, ये है तवा रिवर और ये है तवा चैनल, ठीक है, चैनल निकाल दिया उन लोगों ने। तो बेसिकली इसका पर्पस ये है, जो एरिया जहाँ पे बारिश नहीं होती उस एरिया में इन लोगों ने पानी डाइवर्ट कर दिया। देखिए ये पानी जा रहा है, ये है तवा चैनल, ठीक है। तो ये कहाँ तक जाता है? ये एक्चुअली खंडवा तक जा रहा है आजकल, ठीक है, ये वाला पानी खंडवा तक जा रहा है। तो मैं वहाँ तक नहीं लेके जा रहा हूँ आपको, बस आपको एक फैक्ट बता रहा हूँ। तो एक और बार रिपीट कर लेते हैं, ठीक है। ये है आपका सॉलिड सा तवा रिवर, ठीक है, और ये है तवा रिजर्वायर, ये है आपका तवा डैम, और यहाँ पे एक चैनल के द्वारा आपको डाइवर्ट कर दिया है। चैनल ये है तवा चैनल, ठीक है, पानी डाइवर्ट कर दिया थोड़ा सा, ताकि खंडवा जैसे एरिया जहाँ पे ज़्यादा बारिश नहीं होती वहाँ पे पानी की मत जो खिल्लत मचती है उसको वो सॉर्ट आउट कर दे, ठीक है। तो यहाँ पे ये है तवा चैनल। अच्छा, अब ये तवा रिवर आगे की ओर जा रहा है, अब ये तवा रिवर आगे की ओर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। अब यहाँ पे एक ब्रिज आएगा, ठीक है, आपको एक ब्रिज आएगा, उसको आपको देखना है। शायद ब्रिज आगे निकल गया है, नहीं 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 निकला। तो ये है तवा रिवर, तवा रिवर अब आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, आगे जा रहा है, और आप देख सकते हैं कि ये चैनल वो है, ठीक है, ये है वो चैनल, ठीक है, ये है वो चैनल, और वो जा रहा है खंडवा साइड, ठीक है। तो ये है आपका जो रिवर, तवा रिवर, और यहाँ पे, यहाँ पे वो नर्मदा से मिल गया, ठीक है, ये है नर्मदा, यहाँ पे नर्मदा से मिल गया, ठीक है, यहाँ पे नर्मदा से मिल गया। तो यहाँ पे कहीं वो ब्रिज है, ठीक है, तवा ब्रिज, ये है आपका तवा ब्रिज। एक मिनट, एक मिनट, तो यहाँ पे कहीं है तवा ब्रिज, तो मैं शायद गलत बता रहा हूँ, तो यहाँ पे कहीं है तवा ब्रिज। हाँ, मेरे हिसाब से यही है तवा ब्रिज, ठीक है, ये है आपका तवा ब्रिज। तो ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है, ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है, होशंगाबाद में ये है एमपी का सबसे लॉन्गेस्ट ब्रिज, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे वो, तो ये जो एरिया है जहाँ पे नर्मदा तवा से मिलता है, तवा नर्मदा से मिलता है, उसको कहते हैं बांद्राबान, ठीक है, बांद्राबान। तो ये है सबसे बड़ा पुल, that is Tawa bridge, ठीक है, एमपी का सबसे बड़ा ब्रिज, ठीक है, ये है होशंगाबाद में, और ये जा रहा है आपका तवा रिवर, ठीक है। तो आपको बेसिकली जस्ट तो समझ में आ गया होगा, एक और बार मैं अच्छे से समझाता हूँ, ठीक है, आप जाइए मत, एक और बार अच्छे से आपको याद हो जाएगा। तो ये है आपका तवा रिजर्वायर, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, ये है आपका तवा रिजर्वायर, ये है आपका तवा रिवर, और यहाँ से आपको जाता हुआ दिख रहा है वो है आपका नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपका नर्मदा रिवर, ये है तवा रिवर। अच्छा, अब दो तीन और रिवर्स को आप देख ही रहे होंगे, उसको आप शायद पहचानते होंगे। ये है आपका दुधी रिवर, ठीक है, यहाँ पे है आपका शक्कर रिवर और यहाँ पे है आपका सीतारवी रिवर, ठीक है, Shakkar river, Sitarevi river, Dudhi river, Tawa river, और ये है आपका जो सबको लेके चल रहा है मध्य प्रदेश की शान नर्मदा रिवर, ठीक है, बढ़िया। चलिए, तो कैसा लगा गूगल मैप? बढ़िया था। चलिए अब हम देखते हैं कंटेंट। तो अब हमने बात की थी कि तवा के दो ओरिजिन प्लेस है, एक है सतपुरा हिल्स बैतूल में और दूसरा है महादेव हिल्स, वो भी सतपुरा का ही पार्ट है, वो है पचमढ़ी होशंगाबाद में। तो अगर कोई पूछेगा कि तवा कहाँ से स्टार्ट होता है, तवा स्टार्ट होता है सतपुरा हिल्स में, सतपुरा माउंटेन रेंजेस में, ठीक है। और उसके दो वेरिएंट्स है, एक है महादेव हिल्स, महादेव हिल्स से एक पार्ट आता है वो है पचमढ़ी वाला, होशंगाबाद वाला, और दूसरा स्टार्ट होता है बैतूल वाला, ठीक है, दो पार्ट है। अच्छा, और ये वेस्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, वेस्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है, और इसका लेंथ है 172 किलोमीटर। तो ये याद करना है, 172 किलोमीटर याद करना है, क्योंकि ये नर्मदा का सबसे, सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, ठीक है, तो इसीलिए इसका नंबर याद करना होगा 172 kilometre. It's the longest tributary of Narmada. अच्छा, और ये ऑफ कोर्स अपन को पता है कि ये तवा ब्रिज सबसे लंबा ब्रिज है एमपी का, ठीक है, तवा ब्रिज एमपी का सबसे लार्जेस्ट ब्रिज है और ये होशंगाबाद में है। अच्छा, उसके बाद अब देखते हैं कि एक तवा डैम बना था 1958 में, वो भी हमने याद किया था। तो इसका पर्पस क्या था? इसका पर्पस था कि खंडवा और खरगोन जो नीमड़ एरिया कहते हैं, वहाँ पे जो कॉटन है उसकी सिंचाई की हेल्प करने के लिए, और जो काफ़ी बैरन एरिया है, जो ड्राउट प्रोन एरिया है, वहाँ पे पानी लाया जाए, तो इसीलिए वो कैनाल बनाया गया था, ठीक है, तवा कैनाल या तवा नहर। तो द डैम का नाम है बबाई मखनलाला नायर, ठीक है, बबाई मखनलाला नायर, उस एरिया का नाम है बबाई, ठीक है, तो इसीलिए उसका नाम भी वैसे ही पड़ा हुआ है। और ये एमपी का लॉन्गेस्ट डैम है। तो हमने देख लिया कि एमपी का लॉन्गेस्ट डैम तवा है, एमपी का लॉन्गेस्ट ब्रिज भी तवा ही है, ठीक है। चलिए, अच्छा, Tawa reserve is has submerged several part of the Bori reserve. ये तो अपन को पता ही है कि तवा रिजर्व ने बोर, जब तवा के ऊपर जब डैम बना था तो एक रिजर्व बन गया था, ठीक है, एक बहुत बड़ा रिजर्वायर बन गया था। अब इस रिजर्वायर की वजह से जो बोरी रिजर्व था, बोरी रिजर्व जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन के लिए था, उसके बाद में भी बात करेंगे, ठीक है, एनवायरनमेंट सेक्शन में देखेंगे। बट अभी के लिए देखो कि ये बोरी रिजर्व के जो, जो काफ़ी एरिया है वो सबमर्ज हो गया था। चलिए अब थोड़ा देखते हैं वाटरफॉल्स के बारे में। वाटरफॉल्स का बस थोड़ा सा देखना है कि नाम क्या क्या है, और उसके बाद देखेंगे कि तवा के जो TRIBUTARIES है, तीन TRIBUTARIES है, ठीक है, तवा के तीन TRIBUTARIES है, उसके बारे में और देख लेते हैं। चलिए, अच्छा, तो तवा के तीन TRIBUTARIES कौन से हैं? देनवा, मलिनी एंड सुखवाता, ठीक है, ये याद करना है, देनवा, ठीक है, देनवा, मलिनी एंड सुखवाता, ठीक है, देनवा, मलिनी एंड सुखवाता। अब वाटरफॉल्स है B falls, Jamuna, Rajat, Duchess, Apsara. और सिल्वर फॉल्स एग्जैक्टली वहाँ का नहीं है, बट इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि ये जो डचेस फॉल्स के जस्ट पास है ये सिल्वर फॉल्स, और ये जो पानी जिससे आपका जो तवा रिवर बनता है उसी पानी से ये सिल्वर फॉल्स भी बनता है। तो इसीलिए कोई कन्फ्यूजन है कि अगर तवा का पानी से ही ये सिल्वर फॉल्स बनता है तो टेक्निकली हाँ कह सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं चोरल रिवर के बारे में। तो ये भी एक ठीक ठाक हाई लेवल का ट्रिब्यूटरी है नर्मदा का। तो इसकी खासियत यह है कि ये एक वाटरफॉल बनाता है पाताल पानी, और ये दो डिस्ट्रिक्ट से जाता है। एक तो ओरिजिन डिस्ट्रिक्ट, ये है उसका ओरिजिन डिस्ट्रिक्ट, वो है आपका इंदौर, और दूसरी जगह है जो जहाँ से वो जाता है वो है खरगोन। तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पाताल पानी वाटरफॉल बनाता है। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है इसके बारे में कि ये इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है जनपव माउंटेन्स। तो थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं, चलिए। तो पहली बात ये है आपका क्या, नर्मदा रिवर। ये जो आप लंबा सा देख रहे हो ये है आपका नर्मदा रिवर। ये तो बहुत बार बात हो चुकी है इसके बारे में, ठीक है। बट बेसिकली मैं आपको ये इसलिए दिखा रहा हूँ बार बार क्योंकि आपको मैप रट जाना चाहिए नर्मदा रिवर का, वो कैसे जा रहा है, ऐसे स्लैंट होते हुए कितने डिस्ट्रिक्ट से जा रहा है, ठीक है। तो अभी हमने बात की कि ये खरगोन में जाके ख़त्म होगा, तो खरगोन से तो डेफिनेटली जाएगा यानी कि, ठीक है। और खरगोन के ऊपर ही इंदौर है। तो मेरा पॉइंट बहुत सिंपल है, अगर आपको ये जो आपके 52 और या 55 डिस्ट्रिक्ट्स अभी जितने भी है, ठीक है, 52 या 55 डिस्ट्रिक्ट जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, आपको एक रफ आइडिया मिल जाएगा मेरे वीडियोस देखने के बाद, ठीक है। आपको बस उतना ही चाहिए। ये MPPSC prelims और दोनों मेंस और इंटरव्यू तीनों में काम आएगा ये, अच्छा चलो तो फिर टाइम बहुत वेस्ट कर दिया। तो ये है आपका चोरल रिवर और ये ओरिजिनेट होता है जनपाव माउंटेन से। अब हम थोड़ा डिटेल में देखते हैं इसके बारे में। अच्छा तो हमने बात की है कि ये ओरिजिनेट होता है कहाँ पे? जनपाव माउंटेन्स में, जनपाव हिल्स में। जनपाव हिल्स टेक्निकली पार्ट है आपका विंध्याचल रेंजेस, ठीक है, विंध्याचल रेंजेस का टेक्निकली पार्ट है और ये जाके ख़त्म होता है नर्मदा रिवर में। इसकी खास बात है कि ये आपका पाताल पानी वाटरफॉल्स बनाता है। और एक और चीज़ है, एक है आश्रम चारुकेश्वर आश्रम, वो है खरगोन में, ठीक है, खरगोन में चारुकेश्वर आश्रम है। तो वो चारुकेश्वर आश्रम के पास ही ये नर्मदा में जाके मिलता है। सिर्फ ये दो तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अब मैं आपको बस थ्री डी व्यू दिखाता हूँ, चलिए ठीक है। अब हम देखने वाले हैं three D view Choral river के ऊपर। तो ये है आपका जनपाव हिल्स, ठीक है, ये है आपका जनपाव हिल्स। तो हमने पहले भी बात की है, यहाँ पे बहुत सारे रिवर्स का ओरिजिन प्लेस है, ठीक है, ये जो एरिया है बहुत सारे रिवर्स का ओरिजिन प्लेस है। अगर आपको पता लगाना है कौन-कौन से रिवर्स हैं, टेक्निकली सात रिवर्स है, उसमें से तीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपको पता लगाना है कि वो सात कौन से हैं, आप मेरे चंबल रिवर सिस्टम में जाइए, चंबल और शिप्रा रिवर सिस्टम में दोनों में आपको मिल जाएगा डिटेल व्यू। बट अभी के लिए फोकस करते हैं कहाँ पे, चोरल रिवर पे। तो यहाँ पे कुंड है, ठीक है, जनपाव हिल कुंड, ठीक है, उस पर उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना, ठीक है। ये है आपका जनपाव पवित्र कुंड। तो कहा जाता है कि यहाँ से ही आपका चोरल रिवर, गंभीर रिवर, ये सब ओरिजिनेट होता है। तो गंभीर रिवर इस तरफ की ओर जाता है और आपका जो चोरल रिवर है वो टेक्निकली साउथ की ओर चला जाता है, ठीक है। तो हमें अब देखना है क्या, हमें अब देखना है कि चोरल रिवर कहाँ पे है। तो यहाँ पे इस एरिया में बारिश होता है, ठीक है, ये तो ऑब्वियस ही बात है, ये विंध्याचल की माउंटेन्स है, यहाँ पे बारिश होता है। ये है एरिया कहाँ पे, इंदौर। तो ये एरिया है आपका इंदौर। ये बेरली बस थर्टी, थर्टी मिनट्स की दूरी पे main city that is Pithampur से, मेन सिटी पीथमपुर से बेरली थर्टी मिनट्स की दूरी पे है ये आपका जनपाव हिल्स। बहुत बढ़िया जगह है, आपको जाके देखना चाहिए। अच्छा, तो आपका जो चोरल रिवर है वो यहाँ कहीं से स्टार्ट होता है, ठीक है, जनपाव हिल से स्टार्ट होता है। और अभी आपको ये रिवर दिखेगा नहीं, ठीक है, ये आपको रिवर दिखेगा नहीं क्योंकि एक्चुअली प्रॉब्लम है कि यहाँ पे ये जो गूगल अर्थ वालों ने जब फ़ोटो खींची थी वो स-, आ, समर के टाइम पे खींची थी, तो एक तो पानी बहुत कम रहता है और ये टेक्निकली कह सकते हैं ये सब चोरल रिवर की छोटी-छोटी ट्रिब्यूटरीज हैं, ठीक है। हमें अब सीधे जाना है कहाँ पे, जहाँ पे ये कहाँ पे पाताल पानी वाटरफॉल्स बनाता है, हम सीधे वहाँ चलते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आपको चोरल रिवर ढंग से दिखेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि अभी भी एक बहुत छोटी सी रिवर है। तो यहाँ पे ये आपका छोटी मोटी ट्रिब्यूटरीज बन के आ रही है और यहाँ से टेक्निकली आपका जो है चोरल रिवर स्टार्ट होता है, ठीक है। मतलब रिवर तो है, रिवर तो ऑलरेडी यहाँ पे है, बट आपको दिखेगा नहीं क्योंकि पानी नहीं है ज़्यादा अभी, ठीक है। तो ये है आपका चोरल रिवर, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये है आपका मेन चोरल रिवर, ठीक है। ये आपको दिख रहा है छोटी सी लाइन, ठीक है, ये है आपकी मेन चोरल रिवर, आपको अभी दिख नहीं रहा होगा, ठीक है, इसमें पानी ज़्यादा है नहीं। अच्छा, अब यहाँ पे ये एक और छोटी सी ट्रिब्यूटरी से आके मिल जाता है, ठीक है, यहाँ पे एक ट्रिब्यूटरी से आके मिल जाता है और उसी के पास ये पाताल पानी वाटरफॉल्स बना देता है। ये छोटी सी एक ट्रिब्यूटरी दिख रही है, इस पर ज़्यादा ध्यान मत दो, ठीक है, उतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, इंपॉर्टेंट चीज़ है आपका पाताल पानी वाटरफॉल्स। तो ये है आपका पाताल पानी वाटरफॉल्स, ठीक है, ये आप बढ़िया सा दिख रहा है, ठीक है, ये है आपका पाताल पानी वाटरफॉल्स। मैं और एक व्यू दिखाता हूँ, उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका पाताल पानी वाटरफॉल्स, ये बढ़िया सा दिख रहा है, अब थोड़ा सा आपको समझ में आएगा। देखो यह है आपका चोरल रिवर और ये यहाँ पे उसने बना दिया पाताल पानी वाटरफॉल्स। अब ये डायरेक्ट साउथ की ओर जा रहा है, ठीक है। अभी भी ये एरिया है आपका इंदौर, इंदौर जिला ही चल रहा है, ठीक है। अब, अब ये धीरे धीरे ये आगे आगे जाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे ये चोरल रिवर जा रहा है और यहाँ पे ये बीच में ये सब क्या है, ये है खेती हो रही है यहाँ पे, ठीक है। ये इसको कहते हैं, ये एरिया को कहते हैं वैली, ठीक है। ये एरिया है आपका वैली। तो यहाँ पे खेती हो रही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जब अभी तो पानी नहीं है ज़्यादा तो फिर खेती चल सकता है, जब बारिश आता है तो फिर ये पूरा सबमर्ज हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो ये है आपका वैली। तो यहाँ पे अब पानी आगे आगे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। अब हमें सीधे चलना है कहाँ पे, खंडवा में। खंडवा में ये नर्मदा से जाके मिल जाएगा, ठीक है। तो हम सीधे अब चलते हैं खंडवा में, ठीक है। तो ये अब ये बहुत इधर उधर घूमेगा। हम अब जा रहे हैं खंडवा और खंडवा आता है डायरेक्ट इंदौर के साउथ में, ठीक है, साउथ में आएगा, ठीक है। मैं बिल्कुल घुमा देता हूँ, ओके। अब आपको ये जो बड़ी सी लाइन दिख रही है ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है, ये है आपकी नर्मदा रिवर। तो हम पहुँच ही गए हैं नर्मदा रिवर। तो ये है आपकी चोरल रिवर, अब ये जाके मिलने वाली है नर्मदा रिवर से। तो ये है आपकी नर्मदा रिवर, ओके। तो ये है आपकी नर्मदा रिवर और चोरल रिवर जाके मिल चुकी है नर्मदा रिवर से। बढ़िया, ये है कहाँ पे, खंडवा में। खंडवा में जाके नर्मदा रिवर से जाके मिल जाती है। चलिए, तो नर्मदा रिवर ये है और ये है चोरल रिवर। चलिए अब बात करते हैं मान रिवर के बारे में। तो मान रिवर भी छोटी सी एक रिवर है, ठीक है, और ये स्टार्ट होता है धार रिवर में। धार रिवर में है आपकी Satpura mountain, mount Satpura mountain range से ये छोटी छोटी नहरें निकल के आती है और मान रिवर बन जाती है। और ये मान रिवर धार रिवर में ही ख़त्म हो जाता है, कहाँ पे, नर्मदा से जाके मिल जाती है। तो ये है आपकी धार रिवर। तो यहाँ पे है आपकी सतपुरा माउंटेन रेंजेस, ठीक है। यहाँ से आपका धार रिवर स्टार्ट होता है, Dhar I mean Maan river start होता है धार रिवर में, मान रिवर स्टार्ट होता है धार डिस्ट्रिक्ट में ही। और ये जो रिवर देख रहे हो ये है आपकी मान रिवर, और ये जो आपकी लंबी सी रिवर दिख रही है वो है आपकी नर्मदा रिवर। तो इतने बार तो आप देख ही लिया तो याद ही हो गया होगा, ठीक है। तो ये है आपका धार डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। तो मैं स्पेसिफिकली एक एक डिस्ट्रिक्ट ऐसे क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि आपको मेरे वीडियोस देखने के बाद रट जाना चाहिए। जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, भले ही 52 डिस्ट्रिक्ट हो या 55 डिस्ट्रिक्ट हो, अब पता नहीं आपके आप वीडियोस देखते देखते 57 डिस्ट्रिक्ट्स भी हो गया होगा, पर जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हो आपको एक बार एक आइडिया लग जाएगा कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है, ठीक है। आपको थोड़ा सा आइडिया लग गया होगा कि धार डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे है, धार में से आपका मान रिवर बिल्कुल कट करते हुए निकल रहा है, बीच में से कट करते हुए निकल रहा है, नर्मदा से जाके मिल रही है। और इतनी बड़ी नर्मदा का भी आपको एक आइडिया लग गया होगा कि नर्मदा इतने सारे डिस्ट्रिक्ट से निकल रहा है। तो इसका फ़ायदा यही है। चलिए अब एक दो लाइन और देख लेते हैं इस आ, मान रिवर के ऊपर, ठीक है। तो मान रिवर आपका ओरिजिनेट होता है कहाँ पे, Satpura mountains in Dhar district, ठीक है। और ये नियरली पूरा जो धार डिस्ट्रिक्ट है उसको पूरा कवर करता है और नियरली साउथ में आके ये मिल जाता है नर्मदा रिवर से। और एक दो चीज़ें हैं कि यहाँ पे एक मान डैम भी कंस्ट्रक्टेड है, और ये कुछ पूछेगा नहीं क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, पूछेंगे कि मान डैम कहाँ पे कंस्ट्रक्टेड है, ऑब्वियस सी बात है कि मान रिवर पे कंस्ट्रक्टेड है, ठीक है। तो इसमें इतना कुछ चीज़ नहीं है, अब थ्री डी वो देख लो और ख़त्म करते हैं। चलिए अब हम देखने वाले हैं थ्री डी व्यू मान रिवर के ऊपर। तो बेसिकली आपका जो मान रिवर है वो स्टार्ट होता है धार में और धार में ही ख़त्म होता है। तो नर्मदा की काफ़ी ट्रिब्यूटरीज ऐसे हैं जो स्टार्ट होती है एक ही डिस्ट्रिक्ट में और एक ही डिस्ट्रिक्ट में जाके ख़त्म भी हो जाती है। तो मान रिवर भी वैसा ही है। तो यहाँ से बेसिकली आपका जो सतपुड़ा रेंजेस है वहाँ से आपका मान रिवर स्टार्ट हो गया। ये है आपकी मान रिवर और ये टेक्निकली ये है पार्ट अभी सतपुड़ा रेंजेस का, तो और ये है आपकी मान रिवर, ठीक है, ये है आपकी मान रिवर। अब मान रिवर का इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पे छोटी छोटी जो रिवर्स देख रहे हैं वो आके मिल रही है, ठीक है, और ये थोड़ी सी अब बड़ी हो गई। अब यहाँ पे मान रिजर्वायर आएगा, ठीक है, मान डैम और मान रिजर्वायर आएगा। तो ये है आपका मान रिजर्वायर, ठीक है, ये है आपका मान रिजर्वायर। उतना कुछ खास नहीं है, बस जानने के लिए देख लो। और मैं आपको दिखाता हूँ मान डैम। तो ये है आपका मान डैम, ठीक है, ये बढ़िया सा दिख रहा है, ये है आपका मान डैम, ठीक है, ये है आपका डैम, ठीक है, बढ़िया दिख रहा है। और मेरे हिसाब से जब गूगल अर्थ वालों ने फ़ोटो लिया था तब बारिश का मौसम था, इस केस में बारिश का मौसम था। तो अभी ये डैम टूटा पड़ा हुआ है, क्या वो चल रहा है समझ में नहीं आ रहा, बट एनीवे तो ये है डैम, ठीक है। तो मेरे हिसाब से डैम का गेट खुल गया है या ओवरफ्लो हो गया है या टूट गया है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या हो गया है, ऐसा लग रहा है टूट गया है ये डैम। एनीवे जो भी हो, आई होप कि कोई किसी को दिक्कत नहीं हो, बट ऐसा भी लग रहा है कि ऐसा हो कैसे सकता है। I mean यहाँ पे तो ज़्यादा पानी है नहीं, ठीक है, तो ये है आपका मान डैम और ये है आपका मान रिजर्वायर। तो उसमें उतना कुछ खास देखने लायक नहीं है। अब जब साउथ, नियरली साउथ ऑफ धार में आते आते ये ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। ये आपका पूरा धार डिस्ट्रिक्ट में अब ये चलेगा, ठीक है, पूरा धार डिस्ट्रिक्ट ये कवर करेगा मान रिवर, ठीक है। ये मान रिवर ही है, ठीक है। अब ये मान रिवर अब ख़त्म होगा कहाँ पे, धार डिस्ट्रिक्ट में ही ख़त्म होगा, आपकी नर्मदा में जाके मिल जाएगी। तो उसको थोड़ा लोड होने दो, ये थोड़ा ओके, ठीक है। अब मैं चलते हैं अब कहाँ पे, आपका नर्मदा रिवर में, ठीक है। तो नर्मदा रिवर अब आने ही वाला है। हम बेसिकली अब पहुँच गए हैं नियरली साउथ धार, ठीक है। ये धार का जो नियरली साउथ में आ गए हैं हम, और ये है आपकी नर्मदा रिवर, ठीक है। ये है आपकी नर्मदा रिवर और ये है आपकी कौन सी, मान रिवर। मान रिवर आके मिल गया है नर्मदा रिवर से, ठीक है। बढ़िया, इजी, इससे ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। तो चलिए ख़त्म करते हैं।